नमस्ते मेरे प्यारे भाई, आप सभी को राम राम। कैसे हैं आप सभी? और आपके पेपर्स बहुत जल्द शुरू होने वाले हैं, तो हम अपने complete maths free YouTube batch में आज Time and work पढ़ेंगे और एक ही वीडियो में मैं Time and work, समय और कार्य के जितने भी वैरायटी बनती है, जितने भी सवाल हैं, जितने भी कॉन्सेप्ट हैं, type wise type, level wise अच्छी तरीके से समझा दूंगा। ठीक है, आप प्री का पेपर दे रहे हैं अगर, चाहे आप कोई भी सीजीएल दें, chsl प्री दें, C P O, M T S selection post, whatever, इससे इस वीडियो से बाहर सवाल आपसे नहीं पूछा जाएगा मेरे प्यारे भाई। और मेंस के भी काफी हद तक सवाल इस वीडियो से सारे कवर हो जाएंगे दोस्त। ठीक है, तो कंप्लीट जो है चैप्टर मैं आपको पढ़ाऊंगा, बस आपको शुरू से लेकर आखिर तक वीडियो को देखना है। और इन वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए आप हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर लीजिए। Telegram Channel का जो लिंक है आपको इस वीडियो के नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में मेरे दोस्त। हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन, किसी एग्जाम की नोटिफिकेशन, कोई नोटिस सबसे पहले मेरे दोस्तों इसी Telegram Channel पे आता है। ठीक है ना, आज जीडी का भी नोटिफिकेशन आने वाला है और हमने अपने यूट्यूब चैनल पे प्लेलिस्ट बना दी है। जब आप जाओगे यहाँ पे तो एक प्लेलिस्ट बनी हुई है complete YouTube maths YouTube free batch की, आप इसमें हमारी फ्री बैच की सारी प्रीवियस वीडियोस देख सकते हो। ठीक है जी, शुरू करें पढ़ना Time and work. अगर हम बात करें चैप्टर की तो ये अर्थमेटिक का मैं कह सकता हूं सबसे इजी चैप्टर लगता है बच्चों को, और इससे पेपर में एक सवाल आता है प्री के पेपर में, ना एक से कम आएगा ना एक से ज्यादा, एक ही सवाल आएगा। तो हम एक सवाल के लिए इस पूरी वीडियो में मेहनत करेंगे। ठीक है बच्चों, चलिए शुरू करते हैं समय और कार्य। देखो मेरे प्यारे भाई, मैं जब आपसे कहता हूं, थोड़ा हम शॉर्ट में बेसिक पढ़ेंगे क्योंकि मुझे लगता है आपको बेसिक आता होगा थोड़ा सा। ए किसी काम को बीस दिन में पूरा करता है। जब मैं आपसे कहता हूं ए किसी काम को बीस दिन में पूरा करता है, अब काम तो कुछ भी हो सकता है, काम कुर्सी बनाने का भी हो सकता है, काम सब्जी काटने का भी हो सकता है, काम घर बनाने का भी हो सकता है। तो कुल काम या तो एक होता है मेरे दोस्तों, लेकिन अगर परसेंटेज में कहें तो कुल काम कितना होता है, हंड्रेड परसेंट, यानी कि सौ परसेंट। तो बच्चों मैं जब आपसे कहता हूं ए किसी काम को बीस दिन में कर पूरा करता है, तो ए एक दिन में कितना काम करता है, ए जो है एक दिन में कितना काम करता है मेरे प्यारे भाई। तो मेरे प्यारे भाई ए जो है वो बीस दिन में एक काम पूरा करता है, एक काम। तो एक दिन में कितना काम करेगा मेरे प्यारे भाई, ये बीस उधर चला जाएगा, एक बटे बीस काम करेगा ए जो है एक दिन में, एक बटे बीस। इसी को मेरे दोस्तों हम बोलते हैं एफिशिएंसी या क्षमता। एफिशिएंसी एक बटे बीस और परसेंटेज में कहेंगे पांच परसेंट। इसी को हम बोलते हैं बेटे कार्य क्षमता या एफिशिएंसी। किसी आदमी द्वारा एक दिन में किए गए काम को, कि कोई आदमी एक दिन में कितना काम करता है, वही उसकी एफिशिएंसी या कार्य क्षमता कहलाती है। बात समझ में आ गई? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आ गई, ये तो बड़ी आसान सी बात थी। अब इसको मेरे दोस्तों एक एग्जाम्पल से समझते हैं।
सपोज मैं आपसे कहता हूं कि दो आदमी हैं ए और बी, दो आदमी ए और बी हैं, ए और बी। ए किसी काम को बीस दिन में करता है और बी उसी काम को तीस दिन में करता है। ए बीस दिन में करता है, बी तीस दिन में करता है। तो मैं आपसे पूछता हूं कि दोनों आदमी ए और बी मिलकर वो काम कितने दिन में करेंगे? ए और बी मिलकर काम कितने दिन में करेंगे? तो मेरे दोस्तों ए काम बीस दिन में करता है, बी तीस दिन में करता है, तो हमें कुछ ना कुछ तो काम मानना पड़ेगा ना। तो ऐसे जब भी सवाल आते हैं तो हम एल सी एम मान लेते हैं, भाई ए काम करता है बीस दिन में, बी तीस दिन में, तो बीस और तीस का एल सी एम मान लीजिए साठ। तो हमने मान लिया कि टोटल काम जो है वो साठ है, टोटल work जो है मेरे प्यारे भाई वो साठ है, कि हमें ए जो है टोटल काम साठ कुर्सी बनाने का है। ठीक है, साठ कुर्सी ए बीस दिन में बनाता है, बी तीस दिन में। तो आप मुझे बताओ, ये जो हमारा बंदा ए है, मैंने कुल काम मान लिया साठ कुर्सी बनाने का है, ए साठ कुर्सी बीस दिन में बनाता है, तो एक दिन में कितनी कुर्सी बनाएगा बच्चों? तीन कुर्सी बनाएगा। बी जो है ये साठ कुर्सी तीस दिन में बनाता है, तो एक दिन में कितनी कुर्सी बनाएगा बी? दो कुर्सी बनाएगा। यानी कि ये ए और बी की एफिशिएंसी आ गई, इसे हम बोलते हैं कार्य क्षमता, एक दिन में किया गया काम। ए जो है एक दिन में तीन कुर्सी बनाता है और बी एक दिन में दो कुर्सी बनाता है। क्या आपको बात समझ में आ गई? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, हमें बात समझ में आ गई। तो आप ये बताओ कि भाई अगर ए एक दिन में तीन कुर्सी बना रहा है, बी एक दिन में दो कुर्सी बना रहा है, तो ए और बी मिलकर एक दिन में कितनी कुर्सी बनाएंगे? ए और बी मिलकर एक दिन में कितनी कुर्सी बनाएंगे? ए तीन कुर्सी बनाता है, बी दो कुर्सी बनाता है। ए और बी मिलकर एक दिन में पांच कुर्सी बनाएंगे, भाई तीन और दो पांच, पांच कुर्सी बनाएंगे ए और बी मिलकर। तो ए और बी मिलकर पूरा काम कितने दिन में करेंगे? भाई पूरा काम तो साठ है, साठ कुर्सी बनाने का। ए और बी मिलकर एक दिन में कितनी कुर्सी बनाते हैं? पांच। तो ए और बी को साठ कुर्सी बनाने में कितना समय लगेगा? साठ को पांच से भाग दे देंगे, बारह दिन का समय लगेगा ए और बी को मिलकर पूरा काम करने में। समझ में आ गया? तो ये बेसिक है मेरे दोस्तों Time and work का। यहां से एक बात आपको समझनी है मेरे दोस्तों, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, कि एफिशिएंसी और समय का अनुपात एक दूसरे का उल्टा होता है। एफिशिएंसी और समय का अनुपात एक दूसरे का उल्टा होता है। अगर कोई आदमी किसी काम को करने में समय ज्यादा लेता है तो उसकी एफिशिएंसी कम है, आदमी स्लो है। मेरे दोस्तों अगर कोई आदमी किसी काम को कम समय में करता है, कम समय में जल्दी करता है, तो आदमी फास्ट है, यानी कि उसकी एफिशिएंसी ज्यादा है। यानी कि मेरे प्यारे भाई एफिशिएंसी जो होती है, एफिशिएंसी मतलब एक दिन का काम, वो मेरे दोस्तों समय के उल्टे अनुपात में होता है, टाइम के रिवर्स रेशियो में होता है। जैसे कि एक एग्जांपल में देखो, इस एग्जांपल में जब मैंने आपके सामने एक एग्जांपल लिया तो ए काम करता है मेरे दोस्तों बीस दिन में और बी काम करता है मेरे प्यार में तीस दिन में।
तीस दिन में। तो ए और बी के समय का रेशियो क्या है? समय का रेशियो ए बीस दिन में कर रहा है, बी तीस दिन में कर रहा है, समय का रेशियो दो तीन है। और जब मैंने ए और बी की एफिशिएंसी निकाली तो एफिशिएंसी का रेशियो क्या है? तीन अनुपात दो। ए एक दिन में तीन कुर्सी बनाता है, बी एक दिन में दो कुर्सी बनाता है, ए बी की एफिशिएंसी का रेशियो तीन दो आ रहा है। तो समय का रेशियो बीस दिन तीस दिन दो रेशियो तीन है, एफिशिएंसी का रेशियो उल्टा है तीन अनुपात दो। आपको बात समझ में आ गई? ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि जो समय का रेशियो होगा एफिशिएंसी का रेशियो उसका उल्टा होगा। क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर एकदम क्लियर है, इसमें कोई भी परेशानी नहीं है। आगे आइए मेरे दोस्त, ए पूरा काम बीस दिन में करता है, ए की एफिशिएंसी तीन है, तो टोटल काम कितना होगा? बीस तिया साठ। बी पूरा काम तीस दिन में करता है, बी की एफिशिएंसी दो है, तो टोटल काम कितना होगा? तीस दूनी साठ। यानी कि अगर आप एफिशिएंसी को दिन से गुणा कर देंगे तो टोटल work आ जाएगा। अगर आप एफिशिएंसी को दिन से गुणा कर देंगे तो टोटल work आ जाएगा मेरे प्यारे भाई। बात समझ में आई? कोई परेशानी? ओके। यानी कि अगर आप एफिशिएंसी कार्य क्षमता को दिनों की संख्या से गुणा कर देंगे तो आपका कुल कार्य आ जाता है। सब कुछ आपस में रिलेटेड होता है। तो मैंने आपको तीन बातें समझाई कि Time and work के सवाल को आसान करने के लिए मेरे प्यारे भाई हम टोटल work को एल सी एम ले लेते हैं दिनों की संख्या का। एफिशिएंसी हमें निकालनी पड़ती है जो होता है एक दिन में किया गया काम। एफिशिएंसी को दिनों की संख्या से गुणा कर देंगे तो कुल work आ जाता है, और एफिशिएंसी का रेशियो और टाइम का रेशियो एक दूसरे का उल्टा होता है। इसका एक शॉर्टकट भी है मेरे प्यारे भाई, ऐसे भी करते हैं क्योंकि ये सबसे पॉपुलर सवाल है जो प्री के पेपर में आता है। जैसे मैं आपसे कहूं कि ए किसी काम को बीस दिन में करता है और बी उसी काम को मेरे दोस्तों तीस दिन में करता है, तीस दिन में। तो कहें ए और बी मिलकर वो काम कितने दिन में करेंगे, दोनों लोग ए और बी मिलकर काम कितने दिन में करेंगे, तो या तो आप एल सी एम से करिए जो मैं आपको सिखा चुका हूं, या सीधा शॉर्टकट भी है मेरे दोस्तों, बीस गुणा तीस अपॉन बीस प्लस तीस, बीस गुणा तीस अपॉन बीस प्लस तीस। तो बीस गुणा तीस कितना आ गया? छह सौ, और बीस प्लस तीस आ गया जी पचास। छह सौ को पचास से भाग दीजिएगा मेरे दोस्तों तो बारह दिन आ गया जी। अब हम Time and work का पहला सवाल शुरू करेंगे मेरे प्यारे दोस्त, और सबसे बेसिक क्वेश्चन और प्री में आने वाला सबसे ज्यादा सवालों में से है। ए और बी एक क्रम काम को क्रम से पच्चीस दिन और पचपन दिन में पूरा कर सकते हैं। यदि ए और बी दोनों एक साथ काम करते हैं तो काम पूरा करने के लिए दिनों की कुल संख्या पूरी संख्या में क्या है, ये आपको बताना है। देखो बच्चों, आप यहां पे एल सी एम भी ले सकते हो, या तरीका यह भी है कि ए किसी काम को पच्चीस दिन में कर सकता है, बी पचपन दिन में कर सकता है, तो दोनों लोग मिलकर ए और बी काम कितने दिन में करेंगे? मैंने आपको अभी डायरेक्ट शॉर्टकट पढ़ाया कि पच्चीस गुणा पचपन अपॉन पच्चीस प्लस पचपन, पच्चीस प्लस पचपन हो जाएगा मेरे दोस्तों अस्सी, ये आ जाएगा। पच्चीस गुणा पचपन अपॉन पच्चीस प्लस पचपन अस्सी। देखिए पांच से कितनी बार चला जाएगा, पच्चीस पांच बार और अस्सी सोलह बार, तो पूरा पूरा तो डिवाइड नहीं हुआ। अब पांच की पचपन में गुणा करेंगे तो कितना आएगा बेटा, दो सौ पिछहत्तर बटे सोलह दिन हो जाएगा ये। दो सौ पिछहत्तर को भाग देंगे सोलह से तो सोलह एकम सोलह, फिर बच जाएगा यहां से ग्यारह, एक सौ पंद्रह हो गया ना, सोलह सत्ते एक सौ बारह, फिर मेरे दोस्तों तीन बच जाएगा, जी, जीरो बढ़ा लेंगे तो सोलह दूनी बत्तीस, लगभग सत्रह पॉइंट दो दिन आएगा, अप्रोक्स सत्रह पॉइंट दो दिन। देखो यहां सत्रह तो है नहीं, यानी कि सत्रहवें दिन के बाद अठारहवां दिन शुरू हो जाएगा, सत्रहवें दिन के बाद अठारहवां दिन शुरू हो जाएगा। तो काम करने के लिए पूरे दिनों की जो संख्या है वो अठारहवें दिन, अठारहवें दिन भी आपको काम करने तो जाना ही पड़ेगा। ठीक है बेटा, कि सत्रह दिन से ज्यादा ही टाइम लग रहा है, अठारहवां दिन आपका शुरू हो जाएगा, तो अठारह इसका आंसर होना चाहिए। क्लियर है मेरे दोस्तों? अच्छा सवाल बनता है ये, बताइए। अगला, एबीसी अकेले काम करते हुए काम को सोलह, चौबीस, छत्तीस दिन में कर सकते हैं, एक साथ काम करें तो काम कितने दिन में करेंगे? ए किसी काम को मेरे प्यारे भी सोलह दिन में करता है, बी उस काम को मेरे दोस्तों चौबीस दिन में करता है, सी सेम काम को छत्तीस दिन में करता है, तो तीनों साथ में मिलकर काम कितने दिन में करेंगे? देखो यहां तो कोई फॉर्मूला भी मैंने आपको नहीं बताया, ना कोई रटने की जरूरत है। यहां तो बेसिक ही सबसे बढ़िया है कि सबसे पहले ये पता लगाओ कि काम है क्या। सोलह, चौबीस, छत्तीस का एल सी एम मान लीजिए, एल सी एम। अब इनका एल सी एम निकालना नहीं आता बच्चों को, मैं आपको एल सी एम निकालने का तरीका भी बताता हूं शॉर्ट में, ध्यान सुनेगा। जिन संख्याओं का आप एल सी एम निकाल सकते हो उनका निकाल लो, जिनको हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, जैसे चौबीस और छत्तीस, चौबीस छत्तीस दोनों से कटने वाला नंबर बहत्तर है। ये मेरी हैबिट में है, ये मेरी जानकारी में कि बहत्तर चौबीस से भी कटता है तीन बार, चौबीस तिया बहत्तर, छत्तीस से भी कटता है दो बार। इनका मुझे ऑलरेडी एल सी एम पता है। क्या बहत्तर सोलह से भाग होता है? नहीं भाग होता। बहत्तर सोलह से भाग नहीं होता। क्यों नहीं भाग होता? कि बहत्तर होता है आठ नाम बहत्तर, बहत्तर में केवल आठ आता है, जबकि सोलह का मतलब होता है आठ दूनी सोलह, सोलह में आठ के साथ साथ दो भी आता है, यानी कि मुझे यहां दो की जरूरत और पड़ेगी, तभी तो आठ और दो दोनों चीजें शामिल होंगी, यानी कि एल सी एम आठ नाम बहत्तर दूनी एक सौ चौवालीस होना चाहिए। ये तरीका है एल सी एम निकालने का। धीरे धीरे जब आप प्रैक्टिस करोगे तो ही आप जल्दी एल सी एम निकाल पाओगे। और भाई Time and work के सवालों में इतनी प्रैक्टिस हो जाती है बच्चों को कि एल सी एम तो निकालना मैटर ही नहीं करता, डाटा को देख के ही निकाल लेते हैं।
एक सौ चौवालीस टोटल work मान लिया भाई मैंने। अब आप सोचो मेरे दोस्तों, ठीक है, चौबीस और छत्तीस। आपसे पूछा सवाल में तीनों लोग मिलकर एबीसी काम कितने दिन में कर लेंगे, तो मुझे एबीसी की एफिशिएंसी पता करनी है। एबीसी की एफिशिएंसी, ए एक सौ चौवालीस कुर्सी बनाता है सोलह दिन में, तो एक दिन में कितनी बनाएगा? एक सौ चौवालीस को सोलह से भाग करेंगे नौ। बी जो है एक सौ चौवालीस कुर्सी, टोटल काम मान ले एक सौ चौवालीस कुर्सी बनाने का, चौबीस दिन में बनाता है, एक दिन में कितनी बनाएगा बी? एक सौ चौवालीस को चौबीस से भाग करेंगे छह। सी एक सौ चौवालीस कुर्सी छत्तीस दिन में बनाता है, एक दिन में कितनी बनाएगा? एक सौ चौवालीस को छत्तीस से डिवाइड करेंगे जी छह, सॉरी चार, छत्तीस चौका एक सौ चौवालीस। तो आपसे पूछा तीनों लोग मिलकर काम कितने दिन में कर लेंगे एबीसी। भाई तीनों लोगों को भी तो मिलकर एक सौ चौवालीस कुर्सी बनानी है, लेकिन अगर तीनों लोग एबीसी मिलकर काम करेंगे तो तीनों चपड़गंजू मिलके एक दिन में नौ छह पंद्रह और चार उन्नीस कुर्सी बनाएंगे। ये नौ बनाएगा, ये छह बनाएगा, चार बनाएगा, नौ छह पंद्रह चार उन्नीस कुर्सी बनाएंगे तीनों लोग मिलकर। अगर तीनों लोग मिलकर एक दिन में उन्नीस कुर्सी बनाते हैं तो एक सौ चौवालीस कुर्सी बनाने में कितना समय लगेगा? एक सौ चौवालीस को उन्नीस से भाग दे दीजिए, इतने दिन का समय लगेगा। कितना जाएगा बेटा? उन्नीस छिक्का एक सौ चौ उन्नीस छिक्का एक सौ चौदह, उन्नीस सत्ते एक सौ तैतीस चला जाएगा, एक सौ तैतीस ग्यारह बच जाएगा। सात सही ग्यारह बटा उन्नीस दिन में आपका पूरा काम खत्म होगा। ऑप्शन नंबर यहां से ए सही है। समझ गए होंगे क्या है? ठीक है, ये सबसे बेसिक सवाल है मेरे प्यारे बच्चों। सवाल नंबर तीन, हर एक लैंग्वेज का मैं आपको सवाल कराने की कोशिश करूंगा। ए किसी काम को अट्ठारह दिन में कर सकता है, बी चौबीस दिन में कर सकता है। दो लोग हैं ए और बी। भाई ए निपटा देगा काम अट्ठारह दिन में अगर अपनी पे उतर गया तो, बी काम कर लेगा मेरे दोस्तों चौबीस दिन में, चौबीस दिन में, चौबीस दिन में। सवाल क्या है? सवाल यह है वे इस पर पांच दिन तक काम करते हैं। यदि वे पांच दिन तक एक साथ काम करते हैं तो बचे हुए काम का अंश ज्ञात कीजिए, यानी कि कितना फ्रैक्शन काम बाकी रह जाएगा। Find the fraction of work which is left. एक एक लेवल हम बढ़ाते चले जाएंगे, ध्यान से सुनेगा। ए किसी काम को अट्ठारह दिन में करता है, बी चौबीस दिन में, तो भैया पहले काम तो मानो अट्ठारह और चौबीस का एल सी एम क्या होता है? बहत्तर। मैंने मान लिया कि माना टोटल काम बहत्तर कुर्सी बनाने का है, बहत्तर कुर्सी बनाने का, तो ए बहत्तर कुर्सी अट्ठारह दिन में बनाता है, एक दिन में कितनी बनाएगा? बहत्तर बटे अट्ठारह चार। ये एक ही एक दिन का काम है, इसी को मैं एफिशिएंसी बोलते हैं। बी बहत्तर कुर्सी चौबीस दिन में बनाता है, एक दिन में कितनी बनाएगा? बहत्तर को चौबीस से भाग करो तीन, यही हो गया।
तो आप मुझे बताओ इस हिसाब से दोनों लोग ए और बी मिलकर एक दिन में कितनी कुर्सी बनाते हैं, ए और बी। तो दोनों लोग अगर ए और बी मिल जाएं तो एक दिन में चार और तीन सात कुर्सी बनाएंगे। ए और बी एक दिन में सात कुर्सी बना डालेंगे, तो पांच दिन में कितनी कुर्सी बनाएंगे जी, पैंतीस। अगर ए और बी मेरे दोस्तों पैंतीस कुर्सी बना डालेंगे मेरे प्यारे भाई, टोटल काम कितना है, बहत्तर। टोटल काम बहत्तर है मेरे दोस्तों। बहत्तर में से इन्होंने पैंतीस कुर्सी बना डाली, तो काम बचा कितना, बहत्तर में से पैंतीस घटाएंगे सैंतीस। सैंतीस कुर्सी बनाने का काम बाकी है जो अभी और करना है। और सवाल में यही तो पूछा है, बचे हुए काम का अंश बताओ, यानी कि टोटल work आपका बहत्तर है और बहत्तर में से सैंतीस कुर्सी बनना अभी बाकी है, तो यानी कि टोटल work बहत्तर का सैंतीस हिस्सा अभी होना बाकी है। सैंतीस बटे बहत्तर work आपका रिमेनिंग है, बी ऑप्शन। समझ गए होंगे, हम्म ठीक है ना भाई। बहत्तर में से आपने पैंतीस कुर्सी बना ली तो सैंतीस कुर्सी बची है, सैंतीस बटे बहत्तर कुल work का बाकी है। ठीक है बच्चों, आगे मैं मेरे प्यारे भाई अब आपको अगला कॉन्सेप्ट, अगला एग्जाम्पल दिखाता हूं, ध्यान से सुनिएगा। चलिए ये सब मैं मिटा दूं, मिटा दे रहा हूं और आपको अच्छी तरीके से समझा पाऊंगा। ए किसी काम को पैंतीस दिन में करता है, ए और बी मिलकर काम इक्कीस दिन में करते हैं, तो पूछा है बी अकेला काम कितने दिन में करेगा। ए किसी काम को पैंतीस दिन में करता है, ए प्लस बी इक्कीस दिन में करते हैं, बी अकेला कितने दिन में करेगा। तो भाई काम कुछ मत सोचा करो सवाल में, पैंतीस और इक्कीस दोनों से कटने वाला नंबर, ऐसा नंबर जो पैंतीस से भी कटे और इक्कीस से भी कटे, ऐसा कौन सा नंबर है मेरे दोस्तों? तो आप बताओगे एक सौ पांच। पैंतीस तिया एक सौ पांच, इक्कीस पंजे एक सौ पांच। जितना ज्यादा आप प्रैक्टिस करोगे, जितना ज्यादा आप संख्याओं के साथ खेलोगे, उतना जल्दी आप पहचान पाओगे। तो ए एक सौ पांच कुर्सी पैंतीस दिन में बनाता है, एक दिन में कितनी बनाएगा? तीन। ए और बी मिलकर एक सौ पांच कुर्सी किस दिन में बनाते हैं, एक दिन में कितना बनाएंगे? पांच। यानी कि मैं ये कह सकता हूं यहां से ए प्लस बी की जो एफिशिएंसी है वो पांच है। ए प्लस बी एक दिन में पांच कुर्सी बनाते हैं। और मेरे दोस्तों ए एक दिन में कितनी कुर्सी बनाता है? तीन। तो बी कितनी कुर्सी बनाएगा? दो। तीन और दो पांच होता है, यानी कि बी की एफिशिएंसी क्या आ गई? दो आ गई। बी की एफिशिएंसी क्या आ गई मेरे दोस्तों? टू आ गई। आप बोलोगे हाँ सर, यानी कि बी एक दिन में दो कुर्सी बनाता है। पूछा है बी अकेला काम कितने दिन में करेगा? भाई टोटल काम है एक सौ पांच, एक सौ पांच कुर्सी अगर बी को बनानी है, बी एक एक दिन में दो कुर्सी बनाता है, तो एक सौ पांच कुर्सी बनाने में बी को कितना समय लगेगा? एक सौ पांच को दो से भाग कर देंगे, साढ़े बावन दिन। तो साढ़े बावन दिन में यानी कि मेरे दोस्तों बी अकेले सारा काम निपटा देगा, खत्म। अच्छी बात है, आप बोलोगे हाँ सर हमें अच्छी तरीके से समझ में आ गया। ये सवाल देखेंगे, सवाल नंबर चार, ये सवाल सीजीएल दो हज़ार तेईस प्री के पेपर में आया है। ए अकेले किसी काम को एक सौ बीस दिन में कर सकता है। अब फटाफट कर लो जल्दी से। ए किसी काम को अकेले एक सौ बीस दिन में कर सकता है, जबकि ए और बी काम पूरा कर सकते हैं बहत्तर दिन में, बहत्तर डेज में। तो पूछा है बी अकेले काम कितने दिन में कर लेगा, तो एक सौ बीस और बहत्तर दोनों से कटने वाला नंबर तीन सौ साठ, तीन सौ साठ एक सौ अस्सी से, नब्बे से, एक सौ बीस से, बहत्तर से, पैंतालीस से, इन सब से भाग होता है, आपको पता होना चाहिए। एक सौ बीस और बहत्तर दोनों से कटने वाला नंबर इन कैल्शियम तीन सौ साठ मैंने टोटल work मान लिया, टोटल work. अब आप कुछ सोचो, ए एक दिन में कितना काम करता है? तीन, ठीक है भाई। ए की एफिशिएंसी कितनी है? तीन। ए प्लस बी की कितनी है भाई? ए और बी तीन सौ साठ कुर्सी बहत्तर दिन में बनाते हैं, एक दिन में कितनी बनाएंगे? तीन सौ साठ बटे बहत्तर, पांच, पांच बनाएंगे। तो ए की एफिशिएंसी तीन है, ए प्लस बी की पांच है, ए प्लस बी की कार्य क्षमता ये एफिशिएंसी पांच है, ए की कितनी है? तीन है, तो बी की कितनी बची फिर? दो बची, तीन में दो जोड़ेंगे पांच आएगा, यानी कि बी की एफिशिएंसी दो है। यानी कि बी अकेला काम कितने दिन में कर सकता है? तो टोटल काम तीन सौ साठ, अगर बी अकेले करे तो बी करेगा दो एफिशिएंसी के साथ और बी को समय लगेगा एक सौ अस्सी दिन। ये आंसर है। हमें लगता है कि आप सीजीएल का जो पिछले साल ही सवाल आया है आप कर पा रहे हैं। एक और सवाल करेंगे लास्ट ईयर के cgl exam का, बनाओ। रक्षित, अजय और सतीश एक नगर निगम में सफाई कर्मचारी हैं। भाई ये तीनों बेचारे सफाई कर्मचारी हैं, रक्षित, अजय और सतीश। रक्षित को अकेले नाली साफ करने में बीस दिन लगते हैं, तो रक्षित अकेले नाली साफ करने में बीस दिन लेता है, जबकि अजय को अकेले इस काम को करने में, सॉरी घंटे, बीस घंटे, घंटे बेटा है ना, दिनों में नाली साफ करेगा तो हो गया हमारा देश साफ, स्वच्छ भारत। रक्षित, अजय, सतीश एक नगर निगम में सफाई कर्मचारी, रक्षित को अकेले नाली साफ करने में बीस घंटे लगते हैं, जबकि अजय को अकेले नाली साफ करने में बारह घंटे लगते हैं। अजय को, इसको बीस घंटे लगते हैं, इसको बारह घंटे लगते हैं अजय को। तीनों को मिलकर नाली साफ करने में सिर्फ पांच घंटे लगते हैं। तीनों मतलब रक्षित, अजय और सतीश। अगर मेरे रक्षित भाई, अजय भाई और सतीश भाई स्वच्छ भारत अभियान में जुड़े तो तीनों को मिलकर नाली साफ करने में मात्र पांच घंटे लगते हैं। तो पूछा सतीश अकेले कितने घंटे में काम पूरा कर सकता है, सतीश अकेले कितने घंटे में पूरी नाली चमका सकता है।
तो भाई बीस बारह पांच तीनों से कटने वाला नंबर, बीस बारह पांच से कटने वाला नंबर तो साठ ही दिख गया। टोटल work साठ मान लीजिए, सिक्सटी टोटल work आप साठ मान लीजिए। तो रक्षित साठ कुर्सी साठ काम करता है बीस घंटे में, एक घंटे में कितना करेगा? तीन। अजय साठ काम करता है बारह घंटे में, एक घंटे में करेगा पांच। अच्छा, तीनों लोग मिलकर साठ यूनिट सफाई करते हैं पांच घंटे में, तो एक घंटे में कितना करेंगे? साठ बटे पांच बारह, यानी कि तीनों की एफिशिएंसी मिलाकर बारह है। आप बताओ रक्षित की एफिशिएंसी कितनी है? तीन, तीन। अजय की एफिशिएंसी कितनी है? पांच, तीन पांच आठ। तीनों की मिलाकर एफिशिएंसी बारह होनी चाहिए, बारह। तीनों की मिलाकर कार्य क्षमता बारह होना चाहिए। तो ये तो तीन और पांच आठ हो रहा है, यानी कि आपके सतीश की एफिशिएंसी कितनी होगी? चार, तीन पांच आठ चार बारह आ गया, यानी कि सतीश की एफिशिएंसी बारह आ गई। यानी कि सतीश अकेले साठ यूनिट काम चार एफिशिएंसी के साथ अगर करेगा तो सतीश को अकेले नाली साफ करने में पंद्रह घंटे का समय लगेगा, फिफ्टीन our. और ये सवाल का आंसर है सी ऑप्शन। बताइए, क्या आप इस तरह के सवालों से अब चिर परिचित नहीं हैं? मुझे लगता है कि आप इस तरह का कोई भी सवाल आप कर पाओगे। आगे चलेंगे, ये बताओ, सवाल U P police assistant operator के एग्जाम में आया है दो हज़ार चौबीस में, करिए। विष्णु, कार्ती और शिव मिलकर एक काम को सोलह दिन में करते हैं। विष्णु, कार्तिक और शिव, नाम का ना पहला लेटर उठा लिया करो, ये मिलकर किसी काम को सोलह दिन में, सोलह दिन में करते हैं। विष्णु और कार्तिक मिलकर, विष्णु जी और कार्तिक मिलकर उस काम को चौबीस दिन में पूरा करते हैं। तो विष्णु प्लस कार्तिक काम को मिलकर करते हैं चौबीस दिन में पूरा। तो पूछा शिव अकेले उस काम को कितने दिन में करेंगे? बहुत बढ़िया। तो भाई मेरे सोलह और चौबीस का एल सी एम, मैंने टोटल work को फिर से वही काम अड़तालीस मान लिया। तो हमें इस बात की जानकारी दीजिए कि विष्णु, कार्तिक और शिव अड़तालीस कुर्सी सोलह दिन में बनाते हैं तो एक दिन में कितना बनाएंगे? तीन। विष्णु और कार्तिक अड़तालीस कुर्सी चौबीस दिन में बनाते हैं तो एक दिन में कितना बनाएंगे? दो। आपसे पूछा शिव अकेले काम कितने दिन में कर लेंगे, तो क्वेश्चन सॉल्व करना है तो हमें पता लगाना होगा कि शिव की एफिशिएंसी क्या है। आप बताओ विष्णु और कार्तिक मिलकर एक दिन में कितना काम करते हैं? दो यूनिट, दो यूनिट। भाई तीनों मिलकर एक दिन में कितना काम करते हैं? तीन। विष्णु, कार्तिक और शिव तीनों मिलकर एक दिन में तीन कुर्सी बनाते हैं। ये दो, दो में एक जोड़ेंगे तीन आएगा, यानी कि शिव की एफिशिएंसी वन आ गई। शिव की एफिशिएंसी वन आ गई, यानी कि शिव अड़तालीस यूनिट work अकेले वन एफिशिएंसी के साथ करेंगे तो अड़तालीस दिन शिव को लगेंगे। आंसर बी ऑप्शन है।
बहुत बढ़िया इजी सा सवाल था, सभी बच्चे समझ पा रहे हैं। आगे चलिए, सवाल नंबर है आपके सामने सात। अब यहां से मेरे दोस्तों ये टाइप, अगला टाइप आ चुका है छोड़ने भागने वाले सवाल। छोड़ने भागने वाले सवाल, ये टाइप नंबर आप तीन कह सकते हैं बेटा, तीसरा। अभी तक मैंने आपको दो वैरायटी पढ़ाई है, एक तो सिंपल वाला कि मिलकर काम कितने दिन में करेंगे, और दूसरा मेरे दोस्तों जब आपसे उल्टा पूछा जाता है। टाइप नंबर तीन लीजिए। होता क्या है कि लोग काम करते रहते हैं, किसी का माथा फिर गया, काम छोड़ के चला गया, बचे काम को करना पड़ेगा बचे लोगों को, इसी पर सवाल बनता है। बोला ए काम को बीस दिन में करता है, बी उसी काम को पंद्रह दिन में पूरा कर सकता है। ए किसी काम को बीस दिन में करता है और बी उसी काम को मेरे प्यारे दोस्त पंद्रह दिन में कर सकता है, पंद्रह दिन में, ठीक। बी ने नौ दिन तक काम किया फिर छोड़ दिया, बी ने नौ दिन तक काम किया फिर छोड़ दिया, बचे काम को ए अकेला कितने दिन में करेगा? तो भाई बीस और पंद्रह का एल सी एम आप साठ मान लीजिए, साठ, टोटल work साठ। तो हमें बताइए कि ए की कार्य क्षमता कितनी है, तीन, बी की एफिशिएंसी कितनी है, चार, पंद्रह चौका साठ। बी ने नौ दिन तक काम किया, बी ने नौ दिन तक काम किया मेरे दोस्तों। अच्छा, बी एक दिन में चार कुर्सी बनाता है, ये जो बंदा बी है एक दिन में चार कुर्सी बनाता है, तो बी ने नौ दिन में कितनी कुर्सी बनाई होंगी, छत्तीस। तो साठ में से छत्तीस कुर्सी बी ने बना दी, तो बचा कितना मेरे दोस्तों, साठ में से छत्तीस घटे, बचा काम चौबीस, चौबीस यूनिट काम बचा। अब इस बचे काम को अकेला ए कितने दिन में करेगा? ए एक दिन में तीन कुर्सी बनाता है, ए जो है एक दिन में तीन कुर्सी बनाता है, तो चौबीस कुर्सी बनाने में ए को कितने समय लगेगा, चौबीस को तीन से भाग देंगे, आठ दिन। तो बचे काम को अकेले ए आठ दिन में कर लेगा। इजीएस्ट सवाल, इजी इजी सवाल ही आ रहे हैं, बताइए। सवाल नंबर आठ करो। ए बी सी मिलकर किसी काम को एक्स तीस और पैंतालीस दिन में कर सकते हैं, बी और सी साथ में मिलकर छह दिन तक काम करते हैं, बचा काम अकेला ए बारह दिन में करता है, एक्स का मान बताओ। देखिए प्यारे दोस्त, इस सवाल में आपसे एक्स की वैल्यू तो पता ही नहीं है, तो इस पे तो ध्यान ही नहीं देना, ए पे तो आपको ध्यान ही नहीं देना, आपको बी और सी का पता है तो बी सी पे ध्यान दीजिए। सवाल में साफ साफ कहा है कि ए काम को एक्स दिन में करता है, बी काम करता है तीस दिन में, और सी काम करता है मेरे दोस्तों पैंतालीस दिन में। तो हम एक काम करते हैं, तीस और पैंतालीस का ही एल सी एम ले लेते हैं, नब्बे। नब्बे यूनिट हमने टोटल work मान लिया कि टोटल काम है नब्बे कुर्सी बनाने का।
तो ए एक दिन में कितनी, बी एक दिन में कितनी कुर्सी बनाता है? तीस तिया नब्बे है, तीन। सी एक दिन में कितनी कुर्सी बनाता है? दो, पैंतालीस दूनी नब्बे दो। ये ए बी की एफिशिएंसी आ गई। सवाल में कहा गया है कि एक साथ मिलकर छह दिन तक काम करते हैं, कौन? बी और सी। बी और सी एक साथ मिलकर छह दिन तक काम करते हैं। अच्छा, बी और सी एक दिन में कितना काम करते हैं? बी और सी, बी और सी एक दिन में तीन और दो पांच कुर्सी बनाते हैं। बी और सी एक दिन में पांच कुर्सी बनाते हैं। तो बी और सी छह दिन में कितनी कुर्सी बनाएंगे? तीस। तो बी और सी ने तीस कुर्सी बना दी मेरे प्यारे भी, तीस। तो बचा काम कितना? साठ। बचा काम मेरे प्यारे भी साठ है। अब इस बचे काम को मेरे दोस्तों अकेले ए ने किया बारह दिन में, यानी कि साठ कुर्सी ए ने बनाई है कितने दिन में? बारह दिन में बनाई है, बारह दिन में। सवाल यह है एक्स का मान, एक्स का मान मतलब सवाल यह पूछा गया है ए पूरा काम कितने दिन में करेगा? भाई पूरा काम तो नब्बे कुर्सी बनाने का है ना, अगर साठ कुर्सी बारह दिन में बनाई है तो नब्बे कुर्सी कितने दिन में बनाएगा ये? भाई साठ का डेढ़ गुना है, साठ की डेढ़ में गुना करो नब्बे आता है, तो यहां भी दिन भी डेढ़ गुना लगना चाहिए ना, बारह का डेढ़ गुना अट्ठारह दिन लगेगा, अट्ठारह दिन का समय लगेगा। ये आंसर आ गया अट्ठारह दिन, ए ऑप्शन। तो ये अगेन एक बहुत ही आसान सवाल बना आ गया। ये सवाल नंबर है नौ आपके सामने, कर लोगे मेरे दोस्तों? ठीक है, कर पा रहे ना? रिमेनिंग वाला टाइप नंबर तीन ही चल रहा है। देखिए <coughs> ए किसी काम को साठ दिन में पूरा कर सकता है। ए अगर काम करने आ गया ना साठ दिन में तहस नहस कर देगा काम को, ठीक है। वह इस पर पंद्रह दिन तक काम करता है, वह जो है पंद्रह दिन तक काम करता है ए। फिर बी बचे काम को अड़तालीस दिन में करता है, फिर बचे काम को अकेला जो बी है वो अड़तालीस दिन में पूरा करता है। पूछा है ए और बी मिलकर काम कितने समय में पूरा कर सकते हैं, ए और बी मिलकर काम कितने समय में कर लेंगे। देखो यहां से मेरे प्यारे भी एक लेवल, ये लेवल चेंज हो गया बेटा, ये टाइप चेंज हो गया। अब चार, सोचो, इस सवाल को सोचने के तरीके बहुत सारे हैं करने के, और मैं आपको बिल्कुल लेटेस्ट करा रहा हूं, यूनिक जो अभी एग्जाम पूछ रहा है, ट्रेंडिंग में है, पर मैं आपको बेस्ट तरीका बताऊंगा। मैंने आपको पढ़ाया है कि एफिशिएंसी का जो रेशियो होगा मेरे दोस्तों वो समय, टाइम के रेशियो का उल्टा होता है। जो आदमी समय ज्यादा लेगा काम करने में स्लो है, एफिशिएंसी कम है, समय कम ले रहा है फास्ट है आदमी, एफिशिएंसी ज्यादा होगी।
ए किसी काम को, दो लोग हैं यहां पे ए और बी, ए किसी काम को साठ दिन में कर कर सकता है, वह पंद्रह दिनों तक काम करता है। तो भैया ऐसे सवाल में आप हमेशा बचे काम पे ध्यान दिया करो, बचे काम पे हमेशा बचे काम पे ध्यान दिया करो, बचे काम पे। ए किसी काम को साठ दिन में कर सकता है, साठ दिन में, उसने पंद्रह दिन तक काम किया, तो ए के कितने दिन का काम बाकी है? पैंतालीस दिन का। ए के पैंतालीस दिन का काम अभी बाकी है। एक काम पूरा कर सकता है साठ दिन में, उसने पंद्रह दिन तक काम किया, तो ए के बेचारे के पैंतालीस दिन का काम अभी बाकी है। लेकिन इसी बचे काम को, जो काम अभी बाकी है, इस काम को ए तो करता पैंतालीस दिन में, लेकिन इस काम को जिसको ए पैंतालीस दिन में करता, इस बचे काम को बी ने अड़तालीस दिन में किया, बी ने अड़तालीस दिन में किया, अड़तालीस दिन में। यानी कि जिस काम को, बचे काम को ए पैंतालीस दिन में करता, इसी बचे हुए काम को बी ने अड़तालीस दिन में किया। मेरे प्यारे भाई, तो किसका रेशियो आ गया? टाइम का रेशियो आ गया, टाइम का। तीन से कट रहा है, पंद्रह सोलह समय का अनुपात है ए और बी के। ए और बी के बचे काम को करने में लगे समय का अनुपात पंद्रह सोलह है, पंद्रह सोलह। तो ए बी की एफिशिएंसी का रेशियो रिवर्स हो जाएगा, पंद्रह सोलह का उल्टा सोलह पंद्रह। तो ए और बी की एफिशिएंसी का रेशियो रिवर्स आ गया मेरे दोस्तों, सोलह रेशियो पंद्रह। और मेरे पास एफिशिएंसी है तो जो मर्जी वो करवा लो मुझसे, अब जो मर्जी वो करवा लो, जो मर्जी वो निकलवा लो। सवाल में पूछा है ए और बी मिलकर काम कितने दिन में करेंगे, ए और बी मिलकर काम कितने दिन में करेंगे, तो पहले टोटल work तो पता करो। टोटल work आप कहीं से भी निकाल सकते हैं। पहली लाइन देखो, पहली लाइन में साफ साफ कहा है कि ए किसी काम को साठ दिन में कर सकता है। पहली लाइन ही चीख के कह रही है कि ए किसी काम को साठ दिन में कर सकता है। ए एफिशिएंसी का मतलब होता है एक दिन का काम। ए एक दिन में सोलह कुर्सी बनाता है, ए एक दिन में सोलह कुर्सी बनाता है, सोलह कुर्सी। ए पूरा काम साठ दिन में कर सकता है, साठ दिन में टोटल work आ गया, टोटल work, ये टोटल work है। ए एक दिन में सोलह कुर्सी बनाता है, पूरा काम साठ दिन में करेगा, तो साठ दिन में कितनी कुर्सी बनाएगा? सोलह की साठ में गुणा करेंगे नौ सौ साठ, ये टोटल work आ गया। बोला इस टोटल work को ए और बी मिलकर कितने दिन में करेंगे, तो अगर इस काम को ए और बी मिलकर करें तो इस काम को ए और बी मिलकर करेंगे, ए एक दिन में सोलह कुर्सी बनाता है, बी पंद्रह, तो दोनों मिलकर इस काम को करेंगे सोलह प्लस पंद्रह इकतीस एफिशिएंसी के साथ, तो कितना समय लगेगा? नौ सौ साठ कुर्सी बनाने में इकतीस एफिशिएंसी के साथ नौ सौ साठ बटे इकतीस दिन लगेंगे, कटेगा तो है नहीं। ये रहा आंसर पहला।
ठीक है, यहां तो बहुत इजी डाटा है, अगर कोई मुश्किल डाटा भी हुआ तो आप सवालों को इस तरीके से खेल पाओगे। एक और सवाल देखिए मेरे दोस्तों, इस तरीके से बनाएं। सवाल नंबर दस टेक्नीशियन के पेपर में आया है। सवाल में बोला है ए और बी मिलकर एक काम को पैंतालीस दिन में पूरा कर सकते। दो लोग हैं ए और बी, ए और बी मिलकर काम कर सकते हैं भाई मेरे पैंतालीस दिन में। पैंतालीस दिन इनके लिए काफी है। उन्होंने पैंतीस दिन तक काम किया, ए और बी ने पैंतीस दिन तक काम किया, फिर ए ने काम छोड़ दिया। इन लोगों ने पैंतीस दिन तक काम किया, फिर ए ने काम छोड़ दिया, यानी कि बचा काम किसने करा होगा, बी ने। फिर बचे काम को अकेले बी ने चौबीस दिन में पूरा किया। बचे काम को अकेले बी ने किया है चौबीस दिन में। बी पूरा काम कितने दिन में कर सकता है, सोचो। बहुत बढ़िया, मैंने बोला जब भी ऐसा सवाल आए हमेशा बचे काम पे, रिमेनिंग work पे ध्यान दिया करो, रिमेनिंग work पे, रिमेनिंग work पे। सवाल में सवाल कह रहा है कि दो लोग ए और बी मिलकर काम पैंतालीस दिन में कर सकते हैं। ए और बी ने पैंतीस दिन तक काम किया, तो ए और बी के कितने दिन का काम बाकी है, दस दिन का काम बाकी है। ए और बी ने पैंतालीस दिन में काम कर लेना है पूरा, पैंतीस दिन काम किया तो ए और बी के दस दिन का काम बाकी है। तो ए और बी के दस दिन का काम बाकी है और इसी बचे काम को, इसी बचे काम को बी ने चौबीस दिन में किया है। तो जिस काम को मेरे भाई ए और बी मिलके दस दिन में करते, वो काम बी ने किया अकेले चौबीस दिन में। तो भाई ये तो टाइम का रेशियो आ गया। किससे जा रहा है, ये तो दो से जा रहा है, केवल दो पंजे दस और ये आपका चौबीस चला जाएगा बारह बार, पांच बारह समय का अनुपात है, तो एफिशिएंसी का अनुपात उल्टा आएगा, पांच बारह का उल्टा कर दीजिए, बारह पांच, बारह रेशियो पांच, इनकी एफिशिएंसी का रेशियो आ गया। एफिशिएंसी का मतलब मैं ये कह सकता हूं कि अगर बी की एफिशिएंसी पांच है, बी की एफिशिएंसी पांच है, तो ए प्लस बी की बारह है, बारह, तो ए की कितनी आ जाएगी सात, ए की एफिशिएंसी सात आ जाएगी, सेवन, सात। पूछा बी अकेला काम कितने दिन में कर सकता है। देखो बी का ये सवाल तो और जल्दी हो जाएगा, मुश्किल वाला सवाल पूछता हूं। अगर यहां बी की बजाय ए पूछता, ए है ना, ये तो जल्दी हो जाएगा ना, मैंने ध्यान ही नहीं दिया। बी की बजाय ए पूछेगा तो सवाल मेरे दोस्तों थोड़ा अच्छा बनेगा। ए, ये बताइए जल्दी से, ए अकेले पूरा काम कितने दिन में करेगा?
चेंज कर देते हैं। तो मेरे प्यारे भाई सबसे पहले आपको निकालना पड़ेगा टोटल work. टोटल work आपको निकालना पड़ेगा। पहली लाइन से निकाल सकते हैं, ए और बी मिलकर काम पैंतालीस दिन में कर सकते हैं। ए और बी एक दिन में कितना काम करते हैं? ए और बी मिलकर एक दिन में बारह कुर्सी बनाते हैं, बारह। ए और बी मिलकर एक दिन में बारह कुर्सी बनाते हैं। ए और बी मिलकर पूरा काम पैंतालीस दिन में करते हैं, टोटल work है। इस टोटल work को अकेला ए कितने दिन में करेगा? तो भाई ए करेगा सात एफिशिएंसी के साथ बटे सात दिन में। तो पैंतालीस गुणा बारह कितना आ जाएगा मेरे दोस्तों? पांच सौ चालीस बटे सात दिन में। तो अकेले ए पूरा काम पांच सौ चालीस बटे सात दिन में कर सकता है। ये मेरा आंसर आ जाएगा और इससे स्मार्ट सॉल्यूशन नहीं हो सकता किसी भी वैरायटी के लिए। समझ में आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। हालांकि इस सवाल में इतनी भी मेहनत की जरूरत नहीं है। आपसे इस सवाल में बी के बारे में पूछा गया था, तो देखो डायरेक्ट बी का कैसे निकाल सकते हो आप। ए और बी मिलकर किसी काम को पैंतालीस दिन में पूरा कर सकते हैं। ए और बी किसी काम को पैंतालीस दिन में पूरा कर सकते हैं, पैंतालीस दिन में। उन्होंने पैंतीस दिन तक काम किया, पैंतीस दिन तक काम किया, फिर ए ने काम छोड़ दिया। आप बताओ ए और बी किसी काम को पैंतालीस दिन में कर सकते हैं तो एक दिन में कितना काम करेंगे ए और बी? एक बटा पैंतीस। अगर दो लोग मिलकर काम पैंतालीस दिन में कर रहे हैं तो एक दिन में कितना काम करेंगे? एक बटे पैंतालीस। एक दिन में एक बटे पैंतालीस काम करते हैं तो पैंतीस दिन में कितना काम करेंगे? पैंतीस से गुणा करो, पैंतीस बटे पैंतालीस। ये भी सीधा सोचने की आदत डालो, सीधा सोचने की। अगर दो लोग ए और बी मिलकर काम पैंतालीस दिन में कर रहे हैं तो उन्होंने पैंतीस दिन में कितना काम किया होगा? पैंतीस बटे पैंतालीस काम किया होगा। पांच से चला जाएगा, सात बटे नौ काम, यानी कि टोटल का सेवन बाई नाइन काम किया होगा ए और बी ने। फिर ए छोड़ के चला गया, ए छोड़ के चला गया, ए छोड़ के चला गया, तो बचा काम किसने किया है? बी ने। बचा काम अब किसने किया है? बी ने किया है, बी ने। तो बचा काम है कितना? टोटल काम तो एक होता है, एक में से सात बटे नौ हो चुका ऑलरेडी, तो बचा काम कितना? दो बटे नौ। दो बटे नौ काम करना बाकी है और इस बचे काम को दो बटे नौ काम को अकेले बी ने चौबीस दिन में किया, चौबीस दिन में। इस टू बाई नाइन work को बी ने चौबीस दिन में किया है, चौबीस दिन में। बचे दो बटे नौ काम को बी ने चौबीस दिन में किया। तो मेरे दोस्तों ये जो पूरा काम है, यानी कि बी पूरा काम कितने दिन में करेगा? भाई साहब इसकी तो जवाबदेही चाहिए ना मैं। बी पूरा काम कितने दिन में करेगा? अगर बी दो बटे नौ काम चौबीस दिन में करता है तो बी पूरा एक काम कितने दिन में करेगा? एक काम। अगर बी ने दो बटे नौ काम चौबीस दिन में किया है, दो बटे नौ work, तो बेटे दो बटे नौ जब राइट साइड में चला जाएगा तो पलट जाता है नौ बटे दो।
है ना। टू बाई नाइन काम अगर चौबीस दिन में, तो पूरा काम कितने दिन में, दो बट्टे नौ, जब राइट साइड में जाएगा तो नौ ऊपर दो नीचे, चौबीस इंटू नाइन बाई टू ये आ जाएगा मेरे दोस्तों, जो आ जाएगा एक सौ आठ दिन। एक सौ आठ दिन इसका आंसर है। और या जो भी मैंने आपको लिख के बताया, लिखने तक की जरूरत नहीं है, मेंटली किया जा सकता है, मेंटली, ठीक है बेटा। तो बी का तो आप यहां पे डायरेक्ट सोच सकते हैं, ये बताइए। सवाल नंबर है ग्यारह मेरे दोस्तों आपके सामने। अगला टाइप, ये अगला टाइप है जिसको मैं कह सकता हूं टाइप नंबर पांच बनाइए। ए किसी काम को अट्ठारह दिन में कर सकता है, बी चौबीस दिन में कर सकता है। ए ने अकेले काम शुरू किया, कितने दिन के बाद बी जुड़े, कितने दिन के बाद बी को जुड़ना चाहिए कि काम पंद्रह दिन में दी एंड हो जाए। बहुत बढ़िया। ए किसी काम को अट्ठारह दिन में कर सकता है, बी उसी काम को चौबीस दिन में कर सकता है, चौबीस दिन में। तो मैंने टोटल work मान लिया भाई अट्ठारह चौबीस कैल्शियम बहत्तर, सेवेंटी टू, ये मैंने बहत्तर मान लिया। तो ए की एफिशिएंसी कितनी आ गई, अट्ठारह चौक बहत्तर, और बी की एफिशिएंसी आ गई चौबीस तिया बहत्तर। यहां तक तो नॉर्मल जिंदगी है। अब असली खेल यहां शुरू होता है। ए अकेले काम शुरू करता है, ए ने अकेले काम करना शुरू किया, अकेले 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 काम कर रहा, अकेले अकेले। बोला कितने दिन के बाद बीबी आ जाए, कितने दिन के बाद बीबी काम में आ जाए, यानी कि ए के साथ साथ अब बीबी आ गया, बीबी कितने दिन के बाद आपके साथ बीबी जुड़ जाए कि पूरा काम पंद्रह दिन में खत्म हो, ये पूरा काम पंद्रह दिन में निबट जाए, पूरा काम पंद्रह दिन में निबट जाए। यानी कि सवाल में आपसे पूछा है ए ने अकेले काम शुरू किया, अकेले करता रहा, कितने दिन के बाद ये इतने दिन तक ए अकेले करता रहा, कितने दिन के बाद बी आ जाए कि पूरा काम पंद्रह दिन में हो। तो ये ए अकेले इतने दिन काम किया, ये आपसे पूछा है। सोचो ऐसे सवालों में लॉजिक ये है मेरे प्यारे भाई कि ए तो शुरू से लेके आखिर तक काम कर रहा है ना, ए तो शुरू से लेकर आखिर तक काम कर रहा है, ए तो कहीं छोड़ के गया नहीं शुरू से लेकर आखिर तक। तो ए ने कितना काम किया होगा पंद्रह दिन में? ए एक दिन में चार कुर्सी बनाता है, चार, तो ए ने पंद्रह दिन में कितनी कुर्सी बनाई होंगी? साठ। तो ए ने तो साठ कुर्सी बना डाली होंगी, साठ। ए एक दिन में पंद्रह चार कुर्सी बनाता है तो पंद्रह दिन में बनाई होंगी ए ने साठ, लेकिन टोटल काम तो बहत्तर है। बहत्तर में से साठ कुर्सी अकेले ए ने बनाई है, तो बची कौन सी? बारह कुर्सी। बारह कुर्सी इसका मतलब अकेले बी ने बनाई होंगी। बहत्तर में से साठ घटे, बारह कुर्सी इसका मतलब अकेले बी ने बनाई होंगी। और ये जो हमारा बी है, ये जो हमारा बी है, ये एक दिन में कितनी कुर्सी बनाता है? तीन बनाता है। बी एक दिन में तीन कुर्सी बनाता है, तो बी ने बारह कुर्सी कितने दिन में बनाई होंगी? चार दिन में, फोर डेज में बनाई होंगी, चार दिन में।
यानी कि अगर आपसे सवाल में यह पूछा होता कि बी ने कितने दिन काम किया, आंसर आता चार दिन। सवाल में पूछा होता कि ए और बी ने मिलकर कितने दिन काम किया, ए और बी ने मिलकर, तो भाई बी चार दिन ही रहा है तो ए और बी ने मिलकर चार दिन काम किया है। बी कितने दिन बाद काम पे आया, कितने दिन के बाद बी को जोड़ना चाहिए? टोटल काम हुआ पंद्रह दिन में, बी ने चार दिन ही काम किया आखिर के, यानी कि शुरू के जो ग्यारह दिन है उसमें ए ने अकेले काम किया है, ए ने अकेले काम किया है मेरे प्यारे भाई, यानी कि ग्यारह दिन के बाद बी को जोड़ना चाहिए, ग्यारह दिन के बाद ए आंसर है। अच्छा सवाल है मेरे दोस्तों, लॉजिकली आपको सोचना था। आगे आ जाते हैं, सवाल नंबर बारह बनाइए। अगला टाइप, अगला टाइप आपके सामने आ गया मेरे दोस्तों, टाइप नंबर छह, और ये शिफ्टिंग वाला सवाल है, ठीक है। शीट में मैंने डाला आपकी प्रैक्टिस के लिए। बेनी एक कार्य को चौबीस दिन में कर सकता है, बेनी एक कार्य को चौबीस दिन में कर सकता है, चेतन और डेविड छत्तीस अड़तालीस दिन में कर सकते हैं। तो भैया बेनी है वो एक काम कर सकता है चौबीस दिन में, ठीक। चेतन जी काम कर सकते हैं छत्तीस दिन में, छत्तीस दिन में। डेविड काम कर सकता है अड़तालीस दिन में, डेविड काम कर सकता है अड़तालीस दिन में, अड़तालीस दिन में। तो बेनी एक काम को चौबीस दिन में कर सकता है, चेतन अड़तालीस दिन में, छत्तीस दिन में और डेविड अड़तालीस दिन में। वे सभी एक साथ काम करते हैं, सभी ने साथ में काम करना शुरू किया। बेनी काम पूरा होने से चार दिन पहले और चेतन काम पूरा होने से दस दिन पहले काम छोड़ देता है। बाद में नहीं बोला कि बेनी चार दिन बाद चला गया और चेतन दस दिन बाद चला गया, बोला है कि भाई जब भी काम एंड हुआ, जो आखिरी डेट थी उससे चार दिन पहले बेनी चला गया और दस दिन पहले चेतन चले गए। डेविड ने एंड तक काम किया, यानी कि डेविड ने शुरू से आखिर तक काम किया है। तो इन दिनों की संख्या ज्ञात कीजिए जिन दिनों में काम पूरा हुआ, काम कितने दिन में पूरा हुआ। तो सबसे पहले तो आप ये पता लगाओ कि काम है क्या। चौबीस छत्तीस अड़तालीस तीनों से कटने वाला नंबर एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस आपका टोटल work है एक सौ चौवालीस। तो बेनी की एफिशिएंसी आ जाएगी चौबीस छिका एक सौ चौवालीस चार, चेतन की आएगी छत्तीस चौका, चेतन एक दिन में चार काम करता है, और डेविड की आ जाएगी तीन, अड़तालीस एक सौ चौवालीस से तीनों की एफिशिएंसी आ गई। अब सवाल देखो, सवाल है कि तीनों ने साथ में काम शुरू किया, तीनों ने साथ में काम शुरू किया, साथ में साथ साथ काम करते रहे करते रहे करते रहे करते रहे, और मेरे दोस्तों यहां पे जाके काम खत्म हुआ।
यहां पे जाके काम खत्म हुआ। मुझे यही टाइम निकालना है, मुझे यही समय निकालना है। माना कि काम यहां से शुरू हुआ है और काम यहां पे जाके खत्म हुआ है, मुझे समय निकालना है, समय कि कितने दिन है। लेकिन हुआ क्या है इस प्रोसेस में कि बेनी जो है चार दिन पहले काम छोड़ देता है। काम पूरा होने से चार दिन पहले बेनी काम छोड़ के चला गया, और काम पूरा होने से दस दिन पहले, काम पूरा होने से दस दिन पहले चेतन छोड़ के चला गया। ये हुआ है इसमें गड़बड़। पूछा काम कितने दिन में हुआ, मुझे दिन निकालना है। देखो मैं दिनों की संख्या नहीं बदलूंगा। इस टाइप के सवाल में एक मेथड लगता है जिसको हम कहते हैं शिफ्टिंग मेथड। थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना होगा तो ही आप कर पाओगे शिफ्टिंग मेथड। मेरे प्यारे भाई ध्यान सुनो मेरे प्यारे भाई, काम यहां से होना शुरू हुआ है और काम यहां पे जाके एंड हुआ। मैं टाइम नहीं बदलूंगा, मैं टाइम नहीं बदलूंगा, बाकी मैं सब कुछ बदल दूंगा। तो इस टाइम में, इस समय में काम हुआ कितना है, इस समय में काम हुआ कितना है मेरे दोस्तों, एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस। काम हुआ कितना, एक सौ चौवालीस। आप बोलोगे हां जी सर। बेनी काम पूरा होने से चार दिन पहले छोड़ के चला गया। अब एक बात सोचो, बेनी शुरू से लेके आखिर तक लगा हुआ है, बस काम पूरा होने से चार दिन पहले छोड़ के चला गया। अब बेनी के हाथ जोड़ लो, अगर बेनी छोड़ के ना जाता, अगर बेनी छोड़ के ना जाता, अगर बेनी आखिर के चार दिन भी काम करता, अगर बेनी आखिर के चार दिन भी काम करता, अगर बेनी छोड़ के ना जाता, बेनी अगर आखिर के चार दिन भी काम करता तो कितना काम होता भाई? बेनी एक दिन में छह कुर्सी बनाता है, छह, बेनी एक दिन में छह कुर्सी बनाता है, छह, तो चार दिन में कितनी कुर्सी बना देता बेनी? चौबीस, यानी कि सेम टाइम में चौबीस कुर्सी और बनती। अगर बेनी काम छोड़ के ना जाता, बेनी अगर आखिर के चार दिन भी ये काम करता बेनी, तो चौबीस कुर्सी और बनती एक्स्ट्रा। बनती कि नहीं बनती? आप बोलोगे हाँ सर। ऐसे चेतन काम पूरा होने से दस दिन पहले छोड़ के चला गया, चेतन ही है ना, चेतन। अगर चेतन छोड़ के नहीं जाता, चेतन शुरू से आखिर तक है, बस ये लास्ट के दस दिन गायब है। अगर चेतन आखिर के दस दिन भी काम करता, अगर चेतन आखिर के दस दिन भी काम करता तो कितना काम एक्स्ट्रा होता? चेतन एक दिन में चार कुर्सी बनाता है, चार, चेतन एक दिन में चार कुर्सी बनाता है तो दस दिन में कितनी कुर्सी बनती? चालीस, फोर्टी। चेतन एक दिन में चार कुर्सी बनाता है, दस दिन अगर चेतन आखिर के दस दिन भी काम करता तो चालीस कुर्सी और बनती। तो भैया इसी समय में अगर ये दोनों लोग बेनी और चेतन छोड़ते नहीं, शुरू से लगे रहते आखिर तक, तो इसी समय मैंने समय तो नहीं बदला, इसी समय में काम कितना होता? एक सौ चौवालीस और चौसठ, एक सौ चौवालीस और चौसठ हो जाएगा दो सौ आठ।
दो सौ आठ मेरे दोस्तों, यानी कि सेम टाइम में दो सौ आठ कुर्सी बनती। जहां एक सौ चौवालीस कुर्सी बननी थी उतने ही समय में अब दो सौ आठ कुर्सी बनते। और कुर्सी बनाता कौन? ये दो सौ आठ कुर्सी बनाता कौन? तीनों लोग मिलकर, ए बी सी तीनों मिलकर है भाई, ये बेनी सॉरी बी सी डी तीनों मिलकर मेरे प्यारे भाई, बेनी चेतन और डेविड तीनों मिलकर बनाते, बेनी चेतन और डेविड तीनों लोग मिलकर बनाते, क्योंकि अब कोई छोड़ के ही नहीं गया, तीनों लोग मिलकर बनाते। तीनों लोग मिलकर एक दिन में कितना काम करते हैं? छह चार दस तीन तेरह, तीनों लोग मिलकर एक दिन में तेरह कुर्सी बनाते हैं। तो दो सौ आठ कुर्सी कितने दिन में बनाएंगे मेरे प्यारे भाई? तेरह को भाग करेंगे दो सौ, तेरह से भाग करेंगे दो सौ आठ में, तेरह कम तेरह सात, तेरह चिंग अठहत्तर, सोलह दिन में, यानी कि सिक्सटीन डेज इस सवाल का आंसर है। तो यानी कि काम सोलह दिन में खत्म हुआ। तो बेटा मैंने समय नहीं बदला जो मुझे समय निकालना था, मैंने टोटल वर्क बदल दिया अपनी सुविधा के लिए, इसीलिए बोलते हैं इसे शिफ्टिंग मेथड। ठीक है भाई, जबरदस्त सवाल है, इस पे मैं आपको एक क्वेश्चन और प्रैक्टिस करवा देता हूं। सवाल नंबर तेरह जल्दी से करेंगे। ए बी सी अलग अलग सोलह, बत्तीस और अड़तालीस दिन में काम कर सकते हैं। तो तीन लोग हैं ए बी सी, ए काम कर सकता है सोलह दिन में, बी कर सकता है बत्तीस दिन में, सी कर सकता है अड़तालीस दिन में, ठीक है अड़तालीस दिन में एक साथ काम शुरू किया। देखो पहले तो सोलह बत्तीस अड़तालीस का आप एल सी एम ही ले लीजिए, छियानवे टोटल वर्क। यहां से ए की एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी छह, बी की कितनी आ जाएगी तीन, सी की कितनी आ जाएगी दो, अड़तालीस दूनी छियानवे, तीनों की एफिशिएंसी आ गई। असली खेल इसके आगे है। बोले उन्होंने एक साथ काम शुरू किया, एक साथ काम शुरू किया, लेकिन बी ने काम शुरू होने के आठ दिन बाद, बी ने काम शुरू होने के आठ दिन बाद और सी ने काम खत्म होने के छह दिन पहले छोड़ दिया। काम कितने दिन में खत्म हुआ? देखो तीनों ने एक साथ काम शुरू किया और माना यहां से काम शुरू हुआ और काम यहां पे जाके खत्म हुआ है, और मुझे यही टाइम निकालना है। और इस टाइम में काम कितना हुआ? छियानवे कुर्सी बनाने का, छियानवे यूनिट काम हुआ, छियानवे। इस समय में काम कितना हुआ? छियानवे। लेकिन काम शुरू होने के आठ दिन बाद बी ने काम छोड़ दिया, यानी कि बी ने केवल शुरू के आठ दिन काम किया है, बी ने केवल शुरू के आठ दिन काम किया, उसके बाद बी का कोई पता नहीं बी कहां गया, बी का एक्सीडेंट हो गया बेटा, प्यारा हो गया बी ऊपर। सी ने काम खत्म होने से छह दिन पहले छोड़ दिया, यानी कि जो सी है, जो हमारा बंदा सी है, उसने आखिर के छह दिन काम ही नहीं किया। और ए ऐसा है, ए के बारे में तो कुछ बोला नहीं, यानी कि ए ने शुरू से आखिर तक काम किया है। काम कितने समय में पूरा हुआ, एक बात सोचो। देखो मुझे ये समय निकालना है कि काम कितने दिन में पूरा हुआ। ये काम यहां से शुरू हुआ है, यहां पे जाके निपटा है, मैं समय नहीं बदलूंगा, बाकी सब कुछ मैं बदल दूंगा। इसे ही बोलते हैं शिफ्टिंग मेथड। एक एक पे ध्यान दो। बी बी ने बस शुरू के आठ दिन काम किया, फिर बी लापता हो गया। तो भैया बी से पहले बोल दे बी, जब तुझे आठ दिन बाद भागना ही है काम छोड़कर, जब तू अपनी स्थिति कराएगा तो तू आठ दिन भी काम मत कर। बी को आठ दिन भी काम मत कराओ, बी को पिक्चर से भगा दो, भगा दो लात मार के। बी एक दिन में तीन कुर्सी बनाता है, ये जो बंदा बी है एक दिन में तीन कुर्सी बनाता है बी, तो बी आठ दिन में कितनी कुर्सी बनाएगा? चौबीस। यानी कि अगर बी काम ही ना करता, अगर बी काम ही ना करता शुरू के आठ दिन भी, तो चौबीस कुर्सी कम बनती, चौबीस कुर्सी कम बनती। अगर बी काम ही ना करता तो चौबीस कुर्सी कम बनती। यानी कि अगर बी आता ही ना, इस सवाल में ही ना होता मेरे प्यारे भाई, तो चौबीस कुर्सी कम बनती। आप बोलोगे हाँ जी सर। सी ने काम पूरा होने से छह दिन पहले छोड़ दिया, काम पूरा होने से छह दिन पहले सी ने काम छोड़ दिया। भाई सी ना, सी ऐसा बंदा है जो शुरू से लेके लगा हुआ है, पर आखिर के छह दिन कंजूसी कर गया। सी से बोलेंगे भाई सी क्यों अपना रिकॉर्ड खराब कर रहा है? अगर सी आखिर के छह दिन भी काम करता, आखिर के छह दिन भी, तो कितना काम होता मेरे भाई? सी एक दिन में दो कुर्सी बनाता है, दो, तो सी छह दिन में कितनी कुर्सी बनाएगा मेरे भाई? बारह। अगर सी आखिर के दिन भी काम करता, दो दिन भी, छह दिन भी, तो बारह यूनिट काम एक्स्ट्रा होता। तो सेम टाइम में काम कितना होता? चौरासी, एट्टी फोर, छियानवे माइनस चौबीस बहत्तर प्लस बारह चौरासी। सेम टाइम में चौरासी यूनिट काम होता। और इस काम को करते कौन? इस काम को करते कौन मेरे प्यारे भाई? दोनों लोग, दोनों लोग ए और सी मिलकर। भाई बी तो मैंने डिलीट ही कर दिया। यानी कि इस सेम समय में अगर ए और सी स्टार्टिंग से एंड तक काम करें इस सेम टाइम में, तो चौरासी काम होगा। ए और सी मिलकर एक दिन में कितना काम करते हैं? छह और दो आठ, तो चौरासी यूनिट काम करने में ए और सी को कितना समय लगेगा? चौरासी बटे आठ यानी कि इक्कीस बटे दो, इक्कीस बटे दो यानी कि साढ़े दस दिन का समय लगेगा, साढ़े दस दिन। और ये आंसर है ऑप्शन नंबर यहां से ए सही है। तो अगेन प्यारा सवाल, मुझे लगता है आप इस टाइप का क्वेश्चन कर लोगे, ठीक है जी। अब हम आगे चलने वाले हैं यहां से सवाल नंबर चौदह, और इसको हम कहेंगे टाइप नंबर सात। बिल्कुल टाइप वाइज टाइप मैंने सवालों को लिखा है, टाइप नंबर सात। आइए मेरे प्यारे भाई, ठीक है जी, जिसमें दो दो का ग्रुप होगा, इस टाइप में दो दो का ग्रुप होगा। जैसे पी और क्यू एक काम को चौबीस दिन में कर सकते हैं, पी और क्यू एक काम को चौबीस दिन में कर सकते हैं, तो दो लोग हैं पी और क्यू, वो अगर मिल जाएं तो एक काम चौबीस दिन में हो जाएगा। क्यू और आर काम को तीस दिन में कर सकते हैं, ठीक है ना। ये मैंने यूपी कांस्टेबल की फ्री लाइव बैच में भी कराया था ये वाला सवाल। क्यू और आर मिलकर काम तीस दिन में कर सकते हैं, जबकि पी और आर मिलकर चालीस दिन में कर सकते हैं। पी और आर मिलकर काम चालीस डेज में, चालीस दिन में कर सकते हैं, चालीस दिन में।
कहा है X की एफिशिएंसी P का चार गुना है, Y की एफिशिएंसी Q का आधा है, Z की एफिशिएंसी R का ढाई गुना है। तो आपसे पूछा है सेम काम को X Y Z मिलकर कितने दिन में करेंगे। मेरे भाई मेरे दोस्त, सबसे पहले आप मुझे बताओ यहां P Q R इन तीनों की एफिशिएंसी क्या है, P Q R की एफिशिएंसी क्या है, पहले ये बताओ। चौबीस तीस चालीस तीनों से कटने वाला नंबर आसान सा, बड़ा आसान सा नंबर एक सौ बीस, चौबीस तीस चालीस तीनों से कटेगा। टोटल work आप मुझे बताओ P plus Q की एफिशिएंसी क्या आएगी, चौबीस पंजे एक सौ बीस। Q plus R की क्या आएगी, Q plus R एक दिन में तीस चौक एक सौ बीस, चार काम करते हैं। P और R एक सौ बीस कुर्सी बनाते हैं चालीस दिन में, एक दिन में कितनी बनाएंगे, तीन, तीन कुर्सी बनाएंगे मेरे प्यारे भाई। मैं ये पूछना चाहता हूं यहां से P Q R की एफिशिएंसी क्या होगी मेरे दोस्तों। अगर मैं तीनों की एफिशिएंसी निकालूं P plus Q plus R तो बताओ क्या आएगा। ऐसे सवाल में क्या करना है, अगर मैं इन तीनों इक्वेशन को ऐड कर दूं, अगर मैं तीनों को ऐड कर दूं, ये क्या दिया एफिशिएंसी, अगर मैं तीनों को ऐड कर दूं तो P और P दो बार हो जाएगा, Q plus Q दो Q हो जाएगा, R और R दो R हो जाएगा, तो आ जाएगा twice of P plus Q plus R, ये आ जाएगा। और क्या आएगा मेरे दोस्तों एफिशिएंसी, पांच चार नौ तीन बारह, बारह आ जाएगी, बारह। बोलो आ गया कि नहीं आ गया? बात आई मेरे दोस्त समझ में? भाई P plus P दो P, Q plus Q दो Q, R plus R दो R, यानी कि two P plus two Q plus two R efficiency हो जाएगा पांच चार नौ तीन बारह, दो से बारह छह बार कट जाएगा, तो P plus Q plus R की एफिशिएंसी आ गई छह, सिक्स आ गई सिक्स। समझ में आ गया? एफिशिएंसी का मतलब एक दिन का काम। हाँ, अगर आपसे सवाल में यह पूछा होता, अगर आपसे सवाल में पूछा होता कि तीनों लोग मिलकर कितने दिन में काम करेंगे, पी क्यू आर मिलकर काम कितने दिन में करेंगे, तो टोटल काम एक सौ बीस है, तीनों लोग मिलकर एक दिन में छह कुर्सी बनाते हैं, तो तीनों लोग मिलकर पूरा काम पी क्यू आर बीस दिन में कर लेंगे। और इतना भी सवाल प्री के पेपर में आता है, तीनों मिलकर पी क्यू आर काम कितने दिन में करेंगे, बीस दिन में। लेकिन सवाल में इससे एक लेवल आगे पूछा है। अब आप हमें बताओ यहां से पी क्यू और आर की एफिशिएंसी क्या आएगी, पी क्यू और आर की बताओ जल्दी से। भाई P plus Q की एफिशिएंसी पांच है, P plus Q की पांच होनी चाहिए। अगर P plus Q की पांच है, जोड़ के छह आना चाहिए, तो R की कितनी आ जाएगी, वन। P plus Q की पांच है, पांच में एक जोड़ूंगा छह। Q plus R की एफिशिएंसी चार है, Q plus R चार होना चाहिए, Q plus R चार होना चाहिए, Q plus R चार, तो P की एफिशिएंसी क्या बचेगी, दो। अगर Q plus R की चार है तो P की क्या बचेगी, दो, चार दो छह हो गया, तभी तो छह आएगा। भाई P की दो है, R की एक है, तो Q की कितनी बची, तीन, दो और एक तीन और तीन छह, तीनों की एफिशिएंसी आ गई। अब सवाल में बोला है X की जो एफिशिएंसी है वो P का चार गुना है, एक्स की जो एफिशिएंसी है वो पी से चार गुना है, दो का चार गुना कितना होता है आठ, एक्स की एफिशिएंसी आठ है, आठ। आगे Y is half as efficient as Q, Y की जो एफिशिएंसी है वो Q का आधा है, Y की जो एफिशिएंसी है Q का आधा है, तो Y की जो एफिशिएंसी है Q का आधा है, Q है तीन, तीन का आधा कितना होता है डेढ़, तो Y की एफिशिएंसी आ गई one point five, one point five. आगे Z is two point five times as efficient as R। सवाल में बोला है Z जो है R से ढाई गुना कुशल है, Z की जो एफिशिएंसी R से ढाई गुना है, वन का ढाई गुना कितना होता है ढाई, वन का ढाई गुना कितना होता है ढाई, ये Z की एफिशिएंसी आ गई, Z की, एक्स वाई जेड की एफिशिएंसी आ गई। बोला है सेम काम को पूरा करने के लिए कितने दिन चाहिए, अगर सेम काम को एक्स वाई जेड मिलकर करें, एक्स वाई जेड एक साथ काम करें तो तीनों की एफिशिएंसी आएगी आठ प्लस डेढ़ प्लस ढाई यानी कि बारह, डेढ़ प्लस ढाई चार हो जाएगा बारह, यानी कि एक्स वाई जेड तीनों की एफिशिएंसी मिलाकर बारह है। अगर तीनों लोग बारह एफिशिएंसी के साथ काम करेंगे एक सौ बीस यूनिट, तो तीनों लोग मिलकर काम दस दिन में कर लेंगे और इस सवाल का आंसर टेन डेज आ जाएगा, डी ऑप्शन हो जाएगा, डी। बोलिए समझ में आया? मुझे लगता है कि आप इस टाइप के सवालों को कर पाओगे अब, ठीक है। एक ही सवाल समझाना काफी है। अब मैं आगे चलूंगा अगले टाइप की तरफ। अगला टाइप, अगला टाइप है मेरे दोस्तों यहां पर टाइप नंबर आठ, एफिशिएंसी बेस्ड, है ना। ये आपका टाइप नंबर सेवन था। ये जो टाइप यहां से शुरू हो रहा है ये एफिशिएंसी बेस्ड सवाल हैं, कार्य क्षमता पर आधारित प्रश्न, ठीक है। Efficiency based one by one type by type हम कर रहे हैं सवालों को। आइए, विराट एक काम को तीस दिन में पूरा कर सकता है, तो विराट भाई साहब जी एक काम तीस दिन में पूरा कर सकते हैं। डैनियल उसी काम को पूरा करने में विराट से साठ परसेंट अधिक कुशल है। डैनियल की जो एफिशिएंसी वो विराट से साठ परसेंट ज्यादा है। उस काम को पूरा करने में डैनियल द्वारा कुल कितना समय लगेगा? भाई इस साल का जो यूपी कांस्टेबल का पेपर हुआ था उसमें भी हर शिफ्ट में ऐसे सवाल आए थे। सवाल में बोला है विराट एक काम को तीस दिन में कर सकता है, लेकिन डैनियल की जो एफिशिएंसी है विराट से साठ परसेंट ज्यादा है। डैनियल की साठ परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू होती है तीन बटे पांच, यानी कि विराट की एफिशिएंसी पांच है ना, विराट डैनियल उस काम को पूरा करने में विराट से साठ परसेंट अधिक कुशल है, विराट से विराट की एफिशिएंसी पांच है तो डैनियल की तीन ज्यादा है आठ। ये एफिशिएंसी का रेशियो है। एफिशिएंसी पता है तो सब कुछ पता है। Time and work के सवालों की कमजोरी होती है एफिशिएंसी।
विराट काम तीस दिन में करता है। बताओ विराट एक दिन में पांच कुर्सी बनाता है, विराट एक दिन में पांच कुर्सी बनाता है, पांच पांच कुर्सी बनाता है विराट एक दिन में। तो विराट तीस दिन में कितनी कुर्सी बनाएगा? डेढ़ सौ। ये टोटल work आ गया वन फिफ्टी, टोटल work डेढ़ सौ। इस काम को डैनियल कितने दिन में करेगा? तो इस काम को डैनियल कितने दिन में करेगा? डैनियल की एफिशिएंसी आठ है, डैनियल करेगा आठ एफिशिएंसी के साथ बटे आठ दिन में, डेढ़ सौ बटे आठ आ गया जी पिछहत्तर बटे चार। पिछहत्तर बटे चार का मतलब अट्ठारह से ही तीन बटे चार दिन में ये answer. Eighteen is to three by four days में B option, eighteen point seven five days में। इजी सवाल है, इजी, मुश्किल नहीं है ये वाला। आओ, ए बी से फोर्टी परसेंट अधिक कुशल है, ये ए है ये बी है। ए बी से फोर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या है? Two point five. ए की एफिशिएंसी बी से फोर्टी परसेंट ज्यादा है, यानी कि बी बी की अगर पांच है तो ए की एफिशिएंसी दो ज्यादा है, सात। ये ए और बी की एफिशिएंसी का रेशियो है, एफिशिएंसी का, ठीक है। ए अकेले काम इकतीस दिन में करता है तो दोनों मिलकर काम कितने दिन में कर लेंगे? आप बताओ। ये जो हमारा बंदा ए है ये एक दिन में सात कुर्सी बनाता है ए, और ये पूरा काम इकतीस दिन में करता है, तो टोटल work आ गया, total work, this is total work, ये टोटल work आ गया इकतीस सत्ते दो सौ सत्रह। अब इस काम को पूरा करने में दोनों को मिलकर ए और बी मिलकर कितना समय लेंगे? तो भाई इस काम को अगर ए और बी मिलकर करें ना, तो ए और बी मिलकर करेंगे सात पांच बारह एफिशिएंसी के साथ, कितना समय लगेगा? बटे बारह। भाई टोटल काम को एफिशिएंसी से भाग कर लो, आ जाएगा, तो कटा ही नहीं कुछ। दो सौ सत्रह बटे बारह दिन आंसर आ गया ए ऑप्शन। सीजीएल दो हज़ार तेईस प्री का लेटेस्ट सवाल है भाई, आइए एक और करते हैं, सवाल नंबर सत्रह सीजीएल दो हज़ार तेईस प्री में आया है। ए बी से साढ़े तीन गुना तेजी से काम करता है, ये ए है ये बी है। A works three by five times as fast as B, ऐसे भी बोल सकता है A is three A is three point five times efficient than B. A B से साढ़े तीन गुना कुशल है, साढ़े तीन का मतलब होता है सात बटे दो। ए बी से साढ़े तीन गुना फास्ट है, इसका मतलब ये हुआ ए जो है बी से साढ़े तीन गुना फास्ट है बी से, यानी कि इसका मतलब है कि अगर बी दो कुर्सी बनाता है तो दो का साढ़े तीन गुना कितना होता है सात। ए जो है सात कुर्सी बना डालता है। बी की एफिशिएंसी अगर दो है तो ए की एफिशिएंसी सात है, ये मीनिंग है इस लाइन का। सवाल में बोला है A takes forty five days less than B to complete a job when each works alone. A अकेले काम करने में बी से पैंतालीस दिन कम लेता है जब ये मेरे दोस्तों अकेले अकेले काम करते हैं। तो पूछा है सेम काम को ए और बी मिलकर कितने दिन में करेंगे, ए और बी मिलकर कितने दिन में करेंगे। बहुत बढ़िया, ये एफिशिएंसी का रेशियो है। Time तो पता ही नहीं मुझे, टाइम का डिफरेंस दिया है। सवाल में दिया ए बी से पैंतालीस दिन समय कम लेता है, भाई ये एफिशिएंसी का रेशियो है ए और बी के, तो टाइम का रेशियो तो उल्टा होगा ना, दो रेशियो सात, यही होगा दो रेशियो सात। यानी कि अगर बी किसी काम को करने में सात यूनिट टाइम ले रहा है तो ए दो यूनिट टाइम ले रहा है। ए जो है बी से कितना समय कम ले रहा है, पांच यूनिट। ए बी से पांच यूनिट समय कम ले रहा है। सवाल के अनुसार ए जो है बी से पैंतालीस दिन पहले ही काम कर लेता है, है ना। ए जो है बी से पैंतालीस दिन समय कम लेता है, तो पांच की वैल्यू यहां पे पैंतालीस है, नौ गुना। तो आप किसी के भी दिन निकाल लो, मैं ए के दिन निकाल लेता हूं, दो की वैल्यू भी नौ गुना होगी, अट्ठारह दिन। तो मैंने ये पता लगा लिया कि ए जो है पूरा काम अट्ठारह दिन में कर सकता है, ए पूरा काम अट्ठारह दिन में कर सकता है ए। ये मैंने इतनी भसड़ इसलिए की है कि मैं ये पता लगा पाऊं एक अकेले काम कितने दिन में कर सकता, अट्ठारह दिन में। लेकिन पूछा है ए और बी मिलकर कितने दिन में करेंगे। कुछ बच्चे ए के दिन निकालेंगे, बी के दिन निकालेंगे, फिर एल सी एम लेंगे, ऐसे मत करो भाई। मुझे पता है ए जो है एक दिन में सात कुर्सी बनाता है, सात, और ए पूरा काम अठारह दिन में करता है, अठारह दिन में ए पूरा काम अठारह दिन में करता है, तो टोटल work नहीं आ गया। ए जो है एक दिन में कितनी कुर्सी बनाएगा, सात, पूरा काम करेगा ये अठारह दिन में, टोटल work आ गया। अब अगर इस टोटल काम को ए और बी मिलकर करेंगे, अगर इस टोटल काम को ए और बी मिलकर करेंगे तो कितने दिन में कर लेंगे? इस काम को ए और बी मिलकर करेंगे सात और दो नौ एफिशिएंसी के साथ। ए एक दिन में सात कुर्सी बनाता है, बी दो कुर्सी बनाता है, नौ एफिशिएंसी के साथ कितना समय लगेगा ए और बी को, बटे नौ, नौ से अठारह दो बार जाएगा, चौदह दिन। तो ए और बी मिलकर ये काम चौदह दिन में कर लेंगे। और मेरे भाई ये सवाल का आंसर आएगा किधर गया, डी ऑप्शन सही है, डी चौदह। अच्छा सवाल है, बहुत फेमस सवाल है ये, प्यारा क्वेश्चन है। आइए सवाल नंबर अठारह करो। गौतम, ये सवाल कैट दो हज़ार तेईस के एग्जाम में आया, एम बी ए के पेपर में, मुश्किल नहीं है लेकिन सवाल। गौतम और सुहानी एक साथ काम करते हुए बीस दिन में काम कर सकते हैं। गौतम और सुहानी अगर एक साथ काम करें तो बीस दिन में काम पूरा कर सकते हैं। यदि गौतम एक दिन में अपने सामान्य काम का केवल साठ परसेंट ही करता है तो उसकी भरपाई के लिए सुहानी को उस दिन अपने काम का डेढ़ सौ परसेंट काम करना होगा, डेढ़ सौ परसेंट। तो फिर तेज कामगार को अकेले पूरा काम करने में कितने दिन लगेंगे? इस सवाल में गजब का लॉजिक डेवलप होगा, बहुत बेहतरीन इसमें कॉन्सेप्ट लगेगा, इसलिए इस सवाल आपको समझाने के लिए लिया है। गौतम सुहानी दोनों मिलकर काम बीस दिन में कर लेंगे, कोई परेशानी नहीं।
Gautam does only sixty percent of his usual work on a day. अगर गौतम एक दिन में जितना काम कर सकता है उसका साठ परसेंट ही करे, गौतम जो एक दिन में काम कर सकता है अगर उसका केवल साठ परसेंट ही करेगा तो सुहानी को मेरे प्यारे भाई फिर अपने यूजुअल work का डेढ़ सौ परसेंट करना पड़ेगा to exactly make up for it. भाई अगर गौतम साठ परसेंट काम करता है अपने यहां जो एक दिन में कर पाता है, तो सुहानी को फिर डेढ़ सौ परसेंट काम करना पड़ेगा। जाहिर सी बात है अगर एक आदमी बीमार होकर कम काम करने लगे तो दूसरे आदमी को ज्यादा काम करना पड़ेगा, तभी तो मेरे दोस्तों काम टाइम पे हो पाएगा। तो यहां से मेरे प्यारे भाई क्या आप मान लिया गौतम की एफिशिएंसी जी है, सुहानी की एफिशिएंसी एस है। गौतम केवल साठ परसेंट ही काम करता है, साठ परसेंट ही, तो गौतम सौ परसेंट की बजाय साठ परसेंट काम करता है, तो गौतम चालीस परसेंट काम कर, कम करता है एक दिन में। गौतम चालीस परसेंट काम कम करता है। इसी की वजह से सुहानी को, उसकी भरपाई के लिए सुहानी को नॉर्मल काम का डेढ़ सौ परसेंट करना पड़ता है। सुहानी को सौ परसेंट की बजाय डेढ़ सौ परसेंट काम करना पड़ता है। सुहानी को पचास परसेंट काम एक्स्ट्रा करना पड़ता है मेरे प्यारे भाई, पचास परसेंट काम एक्स्ट्रा करना पड़ता है पर डे। यानी कि गौतम ने चालीस परसेंट काम कम करना शुरू किया तो सुहानी ने पचास परसेंट काम एक्स्ट्रा करना शुरू किया, तब जाके भरपाई हो पाई काम की। तो बराबर होना चाहिए। गौतम के काम का चालीस परसेंट सुहानी के काम के पचास परसेंट के बराबर है, तो यहां से गौतम और सुहानी की एफिशिएंसी का रेशियो कितना आएगा बेटा, चालीस उधर जाएगा, पचास बटे चालीस यानी कि पांच चार, यानी कि गौतम की एफिशिएंसी पांच है तो सुहानी की एफिशिएंसी चार है, यानी कि गौतम फास्ट है। फास्ट कौन है? गौतम। आपसे पूछा फास्ट आदमी काम कितने दिन में करेगा, तो टोटल work तो निकालो पहले, टोटल work तो निकालो। सवाल बोला है गौतम सुहानी एक साथ काम बीस दिन में कर सकते हैं। गौतम सुहानी एक साथ, गौतम और सुहानी एक साथ कितना काम करते हैं? पांच चार नौ। गौतम और सुहानी एक साथ एक दिन में कितना काम करेंगे? पांच चार नौ। गौतम सुहानी पूरा काम कितने दिन में करते हैं? तीस दिन में, तो तीस दिन में ये होगा। अब इस काम को फास्ट कितने दिन में करेगा, तो फास्ट आपका बंदा है मेरे प्यारे भाई, यहां पर फास्ट आपका बंदा है, ठीक है ना, यहां तक पांच, गौतम की एफिशिएंसी पांच है, तो गौतम पांच एफिशिएंसी के साथ एक काम कितने दिन में कर पाएगा, बटे पांच। तो ये मैच तो नहीं हो रहा यार, कुछ गड़बड़ है क्या? तीस नहीं, सॉरी बीस दिन है, तीस नहीं है, सॉरी बीस दिन है, बीस दिन, बीस दिन है, ठीक है ना, बीस दिन है। गौतम सुहानी एक साथ काम बीस दिन में करते हैं। गौतम सुहानी एक दिन में कितना काम करते हैं? पांच चार नौ, तो बीस दिन में कितना काम करेंगे? मल्टीप्लाई बाय बीस। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, तो फास्ट कौन है? गौतम। पांच एफिशिएंसी के साथ कितने दिन में कर लेगा? पांच चौक बीस, छत्तीस दिन।
तो तेज बंदा छत्तीस दिन में अकेले पूरा काम कर लेगा, ये सवाल का आंसर है। ऑप्शन नंबर है यहां पर सी। और ये गजब का सवाल है भाई, इससे प्यारा सवाल नहीं बन सकता कोई। आगे आ जाइए, सवाल है आपके सामने आई सी आर के पेपर का मेरे दोस्त, आओ कौन करेगा। एक काम को पूरा करने के लिए ए बी से साठ परसेंट अधिक कुशल है, बी सी से दस परसेंट कम कार्य कुशल है। तो पहली जो दो लाइन दी हैं वो केवल इसलिए दी हैं कि आप ए बी सी की एफिशिएंसी पता कर सकें, एफिशिएंसी ए बी सी की एफिशिएंसी पता कर सकें। सवाल में बोला है ए बी से साठ परसेंट मोर एफिशिएंट है, साठ परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू तीन बटे पांच। ए की जो एफिशिएंसी है वो बी से साठ परसेंट ज्यादा है, यानी कि बी की अगर पांच है तो ए की तीन ज्यादा है, आठ, ये आठ आ गई। सवाल में आगे बोला है बी जो है वो सी से टेन परसेंट लेस एफिशिएंट है, बी जो है वो सी से टेन परसेंट लेस एफिशिएंट है, B ten percent less efficient than C, यानी कि टेन परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है, टेन परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू होती है एक बटे दस, एक बटे दस, ओके। यानी कि मेरे प्यारे भाई बी सी से टेन परसेंट लेस एफिशिएंट है, अगर सी की एफिशिएंसी दस है तो बी की जो एफिशिएंसी है वो नौ है, नौ। यहां से क्या आप तीनों की एफिशिएंसी का रेशियो नहीं निकाल सकते? अरे ये तो काफी बड़ा बड़ा डाटा चला जाएगा, ये तो काफी बड़ा बड़ा डाटा चला जाएगा, तो मुझे कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। तो देखो कैलकुलेशन कम, अगर मैं इन दोनों रेशियो को मर्ज करूंगा तो बहुत बड़ी बड़ी एफिशिएंसी हो जाएंगी। तो काम करते हैं मेरे दोस्तों, आसान सा ढूंढो। ये देखिए बी सी से टेन परसेंट कम कुशल है, टेन परसेंट होता है एक बटे दस, यानी कि सी की एफिशिएंसी दस है तो बी की नौ है। दशमलव में लिख लूंगा बेटा मैं, ए बी से सिक्सटी परसेंट अधिक एफिशिएंट है, ए की जो एफिशिएंसी है बी से सिक्सटी परसेंट ज्यादा है, बी की नौ है तो नौ से सिक्सटी परसेंट ज्यादा कितना होता है बेटा, नौ का सिक्सटी परसेंट ज्यादा कितना होता है, जल्दी से बताओ, नौ से सिक्सटी परसेंट ज्यादा कितना होता है, तो नौ का एक सौ साठ परसेंट आ जाएगा मेरे दोस्तों, चौदह पॉइंट चार। तो ए की जो एफिशिएंसी है वो फोर्टीन पॉइंट फोर हो जाएगी मेरे प्यारे भाई। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, और मैं इस तरीके से लिख लेता हूं, मुझे लगता है मेरी कैलकुलेशन कम रहेगी, जरूर थोड़ा ना हम पूरे रेशियो को मर्ज करें। नौ से सिक्सटी परसेंट ज्यादा, नौ का सिक्सटी परसेंट कितना होता है, नौ छिक्का चौवन, फाइव पॉइंट फोर, नौ में फाइव पॉइंट फोर जोड़ेंगे चौदह पॉइंट चार हो जाएगा। ये ए बी सी की एफिशिएंसी आ गई मेरे भाई। अब देखो सी अकेले काम छत्तीस घंटे में पूरा कर सकता है। सी जो है एक दिन में, सी जो है एक घंटे में दस कुर्सी बनाता है। सी जो है पूरा काम छत्तीस घंटे में करता है, तो टोटल work कितना आएगा? तीन सौ साठ। टोटल work आ गया तीन सौ साठ। सी एक घंटे में दस कुर्सी बनाता है, छत्तीस घंटे में कितना बनाएगा? तीन सौ साठ। अब बोला है ए और बी मिलकर पांच घंटे काम करते, ए और बी मिलकर पांच घंटे काम करते, ए और बी एक घंटे में कितना काम करते हैं ये बताओ। ए और बी एक घंटे में कितना काम करते हैं? ए और बी, तो ए और बी एक घंटे में मेरे दोस्तों दोनों मिलकर कितना काम करेंगे, ऐड करो, चौदह में नौ जोड़ूंगा तेईस पॉइंट चार। ए और बी मिलकर एक घंटे में तेईस पॉइंट चार कुर्सी बनाएंगे ए और बी। तो ए और बी मिलकर पांच घंटे में कितना काम करेंगे, मल्टीप्लाई बाय पांच, पांच से गुणा कर दीजिए, ये आ जाएगा। तो तेईस पंजे एक सौ पंद्रह और दो एक सौ सत्रह, वन वन सेवन। तो ए और बी मिलकर पांच घंटे में एक सौ सत्रह कुर्सी बनाएंगे, एक सौ सत्रह काम करेंगे। तो तीन सौ साठ में से ए और बी ने कितना काम किया, एक सौ सत्रह घटा दीजिए, तो बचा कितना मेरे दोस्तों, बचा अब आपका दो सौ तैंतालीस, दो सौ तैंतालीस काम बचा। तो बोला इस बचे काम को करने में सी कितना समय लेगा, तो भैया इस बचे काम को दो सौ तैंतालीस को अगर सी करेगा तो सी करेगा दस एफिशिएंसी के साथ, सी की एफिशिएंसी दस है ना, तो कितना समय लेगा बटे दस, दो सौ तैंतालीस को दस से भाग करेंगे चौबीस पॉइंट तीन घंटे। तो बचे काम को करने में सी चौबीस पॉइंट थ्री our लेगा। ए ऑप्शन आंसर है ए। अगर आप यहां पे पूरा रेशियो मर्ज कर लेते तो आपकी कैलकुलेशन बहुत ज्यादा हो जाती। कैलकुलेशन कम करना भी मेरे दोस्तों एक कला है। आगे आइए, दो मजदूर ए और बी मिलकर एक काम आठ दिन में कर सकते हैं। ए डबल एफिशिएंसी से काम करे, बी अपनी साठ परसेंट दक्षता के साथ काम करे तो काम छह दिन में पूरा हो जाएगा। अकेले काम पूरा करने में बी को कितने दिन लगेंगे? ओके, ये फिर से फेमस सवाल आ गया भाई, आ जाओ। इस सवाल का आंसर जब तक नहीं निकाल सकते जब तक ए और बी की एफिशिएंसी पता ना चले। एफिशिएंसी तो भैया मैंने मान लिया कि ए और बी की एफिशिएंसी ए बी है, ए की एफिशिएंसी ए है, बी की एफिशिएंसी बी है। सवाल में पहली लाइन बोला है ए और बी मिलकर काम आठ दिन में कर सकते। दो लोग हैं ए और बी, मिलकर काम आठ दिन में कर सकते हैं, आठ दिन में तो टोटल work आ गया। ए और बी मिलकर काम आठ दिन में कर सकते हैं। अगली लाइन पढ़ो, अगर ए अपनी ट्वाइस एफिशिएंसी से काम करे, ए की बजाय ए अपनी एफिशिएंसी टू ए कर दे, B had worked with sixty percent of his efficiency as he actually did. B जिस एफिशिएंसी से काम करता है अगर उसकी साठ परसेंट एफिशिएंसी से काम करे, साठ परसेंट की फ्रैक्शन तीन बटे पांच, बी की जो एफिशिएंसी है वो साठ परसेंट हो जाए अगर तीन बटे पांच, बी का साठ परसेंट हो जाए तो काम छह दिन में हो जाएगा, सिक्स दिन में काम पूरा हो जाएगा, छह दिन में।
तो, तो ये भी टोटल work है, ये भी टोटल work है, ऐसे भी हो जाएगा काम, ऐसे भी हो जाएगा, बराबर होना चाहिए। बस यहां से सॉल्व करके ए बी की एफिशिएंसी निकालनी है, हो गया जी। दो चौक आठ और ये आपका दो तिया छह। और मेरे दोस्तों यहां से केवल मल्टीप्लाई कर दो, तीन की दो में छह आएगा, चार की ए में ए आएगा, तो चार ए आएगा, छह और चार ए दो ए आ गया। इधर कितना आएगा बेटा, ये चार बी आएगा और ये नौ बी बटे पांच आएगा। चार की बी में गुणा करेंगे चार बी नौ बी बटे पांच, तो चार में से नौ बटे पांच घटाएंगे तो कितना आएगा, पांच चौक बीस माइनस नौ ग्यारह बटे पांच आएगा, इलेवन बाई फाइव, ग्यारह बटे पांच बी आएगा, ठीक है ना। चार में से नौ बटे पांच घटाएंगे तो ग्यारह बी बटे पांच आएगा। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। यहां से ए और बी की एफिशिएंसी का रेशियो कितना आएगा, ग्यारह बटे दस, ए बटे बी आ जाएगा ग्यारह बटे दस, यानी कि ए की एफिशिएंसी ग्यारह है तो बी की एफिशिएंसी दस है। आपसे पूछा अकेले काम करने में बी को कितना समय लगेगा, तो पहले टोटल work तो पता चले, टोटल work तो पता चले पहले। आप ये देखो, पहली लाइन में दे रखा है कि ए और बी मिलकर काम आठ दिन में कर सकते हैं, ए और बी मिलकर आठ दिन में काम कर सकते हैं। ए और बी मिलकर एक दिन में कितना काम करते हैं भाई, ए ग्यारह कुर्सी बनाता है, बी दस, ग्यारह दस इक्कीस, तो ए और बी आठ दिन में कितना काम करेंगे, आठ से गुणा कर दो। अगर इस काम को अकेले बी करे तो बी कितने दिन में करेगा, तो बी करेगा दस एफिशिएंसी के साथ बटे दस दिन में, तो उससे जाएगा दो चौक आठ, दो पंजे दस, तो इक्कीस चौक चौरासी बटे पांच, चौरासी को पांच से भाग देंगे तो सोलह पंजे अस्सी, सोलह सही चार बटे पांच, सोलह सही चार बटे पांच दिन में बी अकेले काम कर सकता है, और यही आंसर है ए ऑप्शन। अच्छा सवाल है मेरे दोस्तों ये ये सारे ही सवाल एफिशिएंसी बेस्ड हैं, सारे सवाल एफिशिएंसी बेस्ड है। आगे देखिए इक्कीसवां करो। ए बीस परसेंट काम चार दिन में करता है, B thirty three is to one by three percent काम दस दिन में करता है, नौ दिन काम किया, फिर सी ने बचा काम छह दिन में किया, बी और सी सेम काम का पिछहत्तर परसेंट कितने दिन में पूरा करेंगे। देखिए ए बीस परसेंट काम चार दिन में करता है तो सौ परसेंट कितने दिन में करेगा, पांच से गुणा करो, बीस पंजे सौ, सौ परसेंट काम करेगा बीस दिन में, बीस दिन में बीस परसेंट काम चार दिन में, सौ परसेंट काम बीस दिन में। B thirty three to one by three percent काम करता है दस दिन में, thirty three to one by three percent मतलब एक बटा तीन, एक बटा तीन काम करता है दस दिन में, तो पूरा काम कितने दिन में करेगा, तीन से गुणा करो तीस दिन में। एक तिहाई काम दस दिन में कर रहा है तो बी पूरा काम कितने दिन में करेगा, तीस दिन में करेगा। भाई ये तो इजी डाटा हो गया। अब बोला उन्होंने नौ दिन तक साथ में काम किया, फिर सी ने बचे काम को छह दिन में किया। बी और सी बचे सेम काम का पिछहत्तर परसेंट कितने दिन में करेंगे, सी की एफिशिएंसी निकालनी पड़ेगी। बीस तीस का एल सी एम साठ हो गया टोटल work.
भाई ए की एफिशिएंसी तीन है, बी की एफिशिएंसी दो है, ये सही है बात आप बोलोगे हाँ सर। बताओ जरा, ए और बी ने नौ दिन तक काम किया, ए और बी एक दिन में कितना काम करते हैं? तीन कुर्सी बनाए गए, दो पांच पांच, तो ए और बी नौ दिन में कितना काम करेंगे? पैंतालीस। तो मेरे दोस्तों साठ में से पैंतालीस काम ए और बी ने कर दिया, तो बचा काम कितना? पंद्रह, पंद्रह यूनिट काम बचा। क्या यहां तक बात सही है? आप बोलो हाँ सर यहां तक बात सही है, ठीक है भाई। और इस बचे काम को सी ने छह दिन में किया, यानी कि सी जो है ये पंद्रह यूनिट काम छह दिन में करता है, तो सी एक दिन में कितना काम करता है? अगर सी ने पंद्रह कुर्सी छह दिन में बनाई है तो सी एक दिन में कितना काम करता है? पंद्रह बटे छह हो गया जी ढाई, टू पॉइंट फाइव। सी की एफिशिएंसी ढाई आ गई, सी की एफिशिएंसी ढाई आ गई, ढाई, पंद्रह बटे छह। तो बी और सी सेम काम का पिछहत्तर परसेंट कितने दिन में करेंगे? काम है मेरे दोस्तों साठ, हमें काम का पिछहत्तर परसेंट करना है। साठ का पिछहत्तर परसेंट होता है थ्री फोर्थ, साठ का थ्री फोर्थ पैंतालीस, यानी कि पैंतालीस यूनिट काम करने में बी और सी को कितना समय लगेगा, ये सवाल है बी और सी को मिलकर, यही है ना भाई। बी की एफिशिएंसी दो है, बी एक दिन में दो कुर्सी बनाता है, सी की एफिशिएंसी ढाई है, तो बी और सी की एफिशिएंसी आ गई साढ़े चार। बी की एफिशिएंसी दो है, सी की ढाई है, दो प्लस ढाई साढ़े चार। तो बी और सी साढ़े चार एफिशिएंसी के साथ अगर पैंतालीस यूनिट काम करेंगे तो बी और सी को दस दिन लगेंगे, दस दिन। और ये सवाल का आंसर था, मुझे लगता है कि one of the easiest question है, डी ऑप्शन। लॉजिक यही है कि ऐसे सवालों में आपको एफिशिएंसी निकालनी पड़ेगी सी की। आइए अगला सवाल है आपके सामने मेरे दोस्तों यहां पर बाईस, कौन करेगा कौन करेगा? ऐसा ही सारे सवाल एफिशिएंसी वाले हैं। ए किसी काम को बी और सी द्वारा मिलकर लिए गए दिनों की संख्या से डेढ़ गुने दिनों में कर सकता है। ठीक है, सवाल में कहा गया है A can do a piece of work in डेढ़ times the number of days in which B and C together can do it. A किसी काम को करने में बी और सी से डेढ़ गुना दिन लेता है, डेढ़ गुना समय लेता है, डेढ़ गुना। ए काम को करने में बी सी द्वारा लिए गए दिनों की संख्या से डेढ़ गुने दिनों में कर सकता है। डेढ़ का मतलब होता है तीन बटे दो। ए जो है बी और सी से डेढ़ गुना दिन लेता है काम करने में, यानी कि बी और सी अगर दो दिन में करते हैं ना, अगर काम बी और सी दो दिन में करते हैं तो ए काम तीन दिन में करता है। ये टाइम का रेशियो है, टाइम का।
भाई Time से तो बात नहीं बनेगी, हमें एफिशिएंसी चाहिए, तो एफिशिएंसी का रेशियो उल्टा होगा दो तीन, एफिशिएंसी का रेशियो उल्टा होगा दो तीन। आप बोलोगे हाँ जी सर। आगे ए और बी मिलकर काम तीस दिन में कर सकते हैं, सी एक सौ बीस दिन में। बोला है ए और बी मिल जाएं तो काम तीस दिन में हो जाएगा और सी काम कर सकता है एक सौ बीस दिन में। यानी कि ए और बी मिलकर काम तीस दिन में कर सकते हैं, सी एक सौ बीस दिन में। तो ये फिर से रेशियो ले लीजिए, Time का रेशियो आ गया एक अनुपात चार, तीस चौका एक सौ बीस, एक अनुपात चार। ए और बी मिलकर काम तीस दिन में कर सकते हैं, सी एक सौ बीस दिन में। Time का रेशियो एक चार है, तो एफिशिएंसी का रेशियो फिर से उल्टा हो जाएगा चार एक। एफिशिएंसी का रेशियो फिर से उल्टा हो जाएगा ए प्लस बी की और सी की चार एक। बहुत अच्छा सवाल है, बहुत बेहतरीन लॉजिक है। बोला बीस काम को करने में कितना समय लेगा, तो ये दो अलग अलग रेशियो बन गए। मुझे इन दोनों रेशियो को पहले मर्ज करना पड़ेगा, मर्ज। अब आप हमें ये बात बताओ मेरे प्यारे भाई, मर्ज, ये बात बताओ आप हमें कि यहां A plus B plus C common है दोनों जगह, A plus B plus C तो सेम होना चाहिए ना। यहां A plus B plus C है दो और तीन पांच, यहां A plus B plus C है चार एक पांच, दोनों जगह सेम है, दोनों जगह A plus B plus C same है। यहां भी दो तीन पांच है, यहां भी पांच है। अगर आप देखो तो ए की एफिशिएंसी कितना है दो, सी की एफिशिएंसी कितना है एक, टोटल पांच होना चाहिए। ए की एफिशिएंसी दो है, सी की एफिशिएंसी एक है, है ना, सी की एफिशिएंसी एक है, तो बी की एफिशिएंसी कितनी बचेगी, दो बचेगी, दो, तभी तो दो और एक तीन हो पाएगा। अबे अगर ए की एफिशिएंसी दो है, सी की एक है, दो और एक तीन, तो बी की भी एफिशिएंसी क्या आ जाएगी, दो आ जाएगी। तो बी की एफिशिएंसी निकाल ली, क्यों निकाली कि बी के बारे में पूछा है, बी के बारे में, बी काम कितने दिन में करेगा। सवाल मेरा यहीं ढेर हो गया। आप टोटल work निकालो पहले। देखो टोटल work आप कहीं से भी निकाल सकते हो, कहीं से भी, चाप ए प्लस बी से निकाल दो, सवाल में यह भी दिया है ए प्लस बी काम तीस दिन में कर सकता है, चाप यहां से निकाल लो, सी अकेले काम एक सौ बीस दिन में कर सकता है। सी की एफिशिएंसी वन है, सी की एफिशिएंसी वन है और सी काम एक सौ बीस दिन में करता है। सी ये टोटल work आ गया, टोटल work. सी एक दिन में एक कुर्सी बनाता है, एक सौ बीस दिन में ये बनाएगा। इस काम को बी कितने दिन में करेगा, तो बी करेगा दो एफिशिएंसी के साथ साठ दिन में। और ये सवाल का आंसर था मेरे दोस्तों। मुझे लगता है ये इजी डाटा का सवाल है, आगे चलेंगे। सवाल है स्टूडेंट आपके सामने यहां पर तेईस आपके सामने, करके बताइए जल्दी से। शानदार देखिए ये जो सवाल नंबर तेईस है, अब यहां से अगला टाइप आ गया दोस्तों, ठीक है ना। एफिशिएंसी बेस्ड सवाल खत्म हो गए और ये सवाल नहीं एक प्रॉपर कॉन्सेप्ट है। पहले हम इसका कॉन्सेप्ट जानेंगे फटाफट कि यार अगर दो लोग ए और बी मिलकर काम एक्स दिन में करते हैं, दो लोग ए और बी मिलकर काम एक्स दिन में करते हैं, ए और बी, और ए जो है जितना दोनों लोग ए और बी मिलकर समय लेते हैं एक्स, ए जो है अकेला उससे ए दिन एक्स्ट्रा लेता है। ए और बी मिलकर काम करने में जितना समय लेते हैं एक्स दिन, बी जो है अकेले काम करने में उस एक्स से बी दिन ज्यादा लेता है, एक्स प्लस बी दिन लेता है। तो जब भी ऐसा केस आएगा तो एक्स की जो वैल्यू होगी वो हमेशा अंडर रूट ए बी होगी, डायरेक्ट शॉर्टकट है अंडर रूट ए बी। मैं आपको सवाल दिखाऊं, एक एग्जांपल से समझ लेते हैं। एग्जाम्पल में यह कहा गया है कि ए अकेले काम करने में बत्तीस घंटे ज्यादा लेता है, more than work A and B together, more to complete a work than A and B together. यानी कि मेरे प्यारे भाई ए और बी मिलकर किसी काम को करने में जितना समय लेते हैं, ए अकेले उससे बत्तीस घंटे ज्यादा लेता है। यानी कि ए और बी मिलकर अगर किसी काम को करने में एक्स घंटा लेते हैं तो ए अकेला उससे बत्तीस घंटे ज्यादा लेता है, ए लेता है एक्स प्लस बत्तीस घंटे। फिर आगे क्या बोला है, आगे बोला है B takes eighteen hours more to complete a work alone than A and B work together. B अकेला उस काम को करने में अठारह घंटे ज्यादा लेता है जितना ए और बी मिलकर लेते हैं। अगर ए और बी मिलकर एक्स घंटे लेते हैं तो मेरे प्यारे भाई ए बी जो है अकेला एक्स से अठारह घंटे एक्स्ट्रा लेता है। पूछा नौ घंटे में कितने परसेंट वर्क करेंगे ए और बी मिलकर। अगर सवाल में यह पूछ लिया जाए कि ए और बी मिलकर काम कितने घंटे में करेंगे, यानी कि एक्स की वैल्यू पूछी जाए तो क्या होगा बेटा, ए और बी मिलकर काम कितने घंटे में करेंगे, एक्स की वैल्यू पूछे तो ये मेरे दोस्तों डायरेक्ट शॉर्टकट है बत्तीस से अठारह, तो एक्स की वैल्यू आएगी अंडर रूट बत्तीस गुणा अठारह। तो बत्तीस गुणा अठारह कितना आएगा, अठारह तिया पांच सौ चालीस और छत्तीस पांच सौ छिहत्तर, और पांच सौ छिहत्तर का अंडर रूट आ जाएगा चौबीस घंटे। यानी कि अगर क्वेश्चन में यह पूछा जाता मात्र कि ए और बी मिलकर काम कितने समय में करेंगे तो आप आंसर देते चौबीस घंटे। लेकिन सवाल एक लेवल और आगे गया, उसने पूछा है कि नौ घंटे में ए और बी कितने परसेंट काम करेंगे। भाई ए और बी पूरा काम चौबीस घंटे में करते हैं तो एक घंटे में कितना काम करेंगे ए और बी, एक बटे चौबीस। तो ए और बी नौ घंटे में कितना काम करेंगे, नौ से गुणा कर दो, नौ बटे चौबीस जो कि थ्री बाई आठ होता है, और थ्री बाई आठ परसेंटेज में कहेंगे तो एक बटे आठ साढ़े बारह परसेंट, थ्री बटे आठ साढ़े सैंतीस परसेंट, तो साढ़े सैंतीस परसेंट काम कर लेंगे ए और बी।
नौ घंटे में। ठीक है जी, तो कॉन्सेप्ट है, मैंने आपको एग्जांपल दे दिया। अब देखिए इस पे सवाल, ये वाला सवाल आप देखो, ठीक है, ये वाला सवाल और ये वाला सवाल देखो, क्या मैंने आपको कॉन्सेप्ट समझा। इस सवाल को सॉल्व करके आप मुझे कमेंट में बताओ कि इसका क्या आंसर होगा। आप इस सवाल को सॉल्व करो और मुझे इसका कमेंट में सही सही आंसर बताओ बेटा, ठीक है ना। मैंने आपको इस पे कॉन्सेप्ट बता दिया और एग्जाम्पल भी ले लिया है। आगे चलेंगे, नेक्स्ट नेक्स्ट है मेरे प्यारे भाई, अब यहां से अगला टाइप आ गया आपका, है ना, वर्क एंड वेजेस वाले सवाल आ गए बेटा, मजदूरी वाले सवाल आ गया, मजदूरी वाले, मजदूरी वाले सवाल। देखिए कोई आदमी काम फ्री में तो करेगा नहीं, हर आदमी पैसे के लिए काम करता है मेरे दोस्तों। और सिंपल सा संसार का प्रकृति का नियम है कि जो आदमी जितना काम करेगा उसको उसी हिसाब से पैसा दिया जाएगा। अगर किसी ने आधा काम किया तो आधा पैसा मिलना चाहिए, एक तिहाई काम किया एक तिहाई मिलना चाहिए, किसी ने पच्चीस परसेंट काम किया तो पच्चीस परसेंट पैसा मिलना चाहिए। तो किसी आदमी की जो मजदूरी है, जो वेजेस है, वो किए गए काम के अनुपात में बांटी जाती है। आप जिस अनुपात में काम करोगे आपको उसी अनुपात में पैसा मिलेगा। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ सर। यहां पे दो केस बन जाते हैं मेरे प्यारे भाई। अगर सभी आदमी शुरू से लेके आखिर तक एक साथ काम कर रहे हैं, सभी एक साथ काम कर रहे हैं मेरे दोस्तों, तो इस केस में जो पैसा, इस केस में जो पैसा है, जो मजदूरी है, वो एफिशिएंसी के रेशियो में बांटे जाते हैं। जिस आदमी की जितनी एफिशिएंसी होगी, जिस आदमी की जितनी क्षमता होगी, वो उतना काम करेगा। और मेरे प्यारे भाई, यानी कि जो आपकी मजदूरी है वो क्षमता के अनुपात में बांटी जाएगी। दो केस यहां से बन जाते हैं, पहला केस और ये दूसरा केस। अगर सभी आदमी शुरू से लेकर आखिर तक एक साथ काम करते हैं, शुरू से आखिर तक, तो जिसकी जितनी एफिशिएंसी होगी, जो जितना कुशल होगा, उसको उतना पैसा दिया जाएगा। लेकिन अगर लोग बीच बीच में से छोड़ छोड़ के काम करते हैं ना, इन्हें यहां इतना काम किया, इसने इतने समय काम किया, इसने इतने समय काम किया, लोग बीच बीच में से छोड़ छोड़ के काम करते हैं, तो हम पैसा बांटेंगे मेरे प्यार भी काम के अनुपात में, जो जितना काम करेगा वो उतना पैसा लेके जाएगा। ठीक है जी। चलिए सवाल देखो मेरे दोस्त, अशोक और अनिल एक काम को पैंतालीस दिन में पैंतालीस सौ रुपए में करने का ठेका लेते हैं। दो लोग हैं अशोक और अनिल, पैंतालीस सौ में काम करने का ठेका लेते हैं। अशोक अकेले आठ दिन में काम कर सकता है, अनिल बारह दिन में कर सकता है। अमर की हेल्प से उन्होंने काम चार दिन में किया, अमर का हिस्सा क्या होगा? बहुत बढ़िया सवाल, बहुत बढ़िया। अगर मुझे सवाल सॉल्व करना है तो मुझे एफिशिएंसी निकालनी पड़ेगी, एफिशिएंसी अमर की, अमर की एफिशिएंसी। देखो मैं अशोक को ए नाम दे देता हूं, मैं अनिल को बी नाम दे देता हूं और मैं अमर को सी नाम दे देता हूं। ये दो लोग हैं अशोक और अनिल, इन्होंने काम को करने का ठेका लिया पैंतालीस सौ रुपए में।
अशोक यानी कि ए अकेले काम कर सकता है आठ दिन में, अनिल जो है यानी कि अनिल को मैंने बी नाम दिया, इस अनिल काम कर सकता है बारह दिन में, और इन दोनों ने अमर की हेल्प ली, अशोक ने और अनिल ने, ए और बी ने सी की हेल्प ली और काम मेरे दोस्तों उन्होंने सी की हेल्प से या अमर की हेल्प से कर दिया चार दिन में, चार दिन में कर दिया। तो अमर का शेयर क्या होगा? तो भाई एफिशिएंसी निकालनी है, आप एल सी एम से भी निकाल सकते हैं। आठ बारह चार का एल सी एम तो चौबीस ही हो जाएगा ना, टोटल work चौबीस चौबीस हो जाएगा। भाई इसकी एफिशिएंसी कितनी है? तीन, इसकी कितनी है? दो, तीनों की एफिशिएंसी कितनी है? चार छह चौबीस, तीनों की एफिशिएंसी छह है, तीनों की एफिशिएंसी छह है, तीनों की टोटल एफिशिएंसी छह है। आप मुझे बताओ, ए की एफिशिएंसी तीन है, बी की एफिशिएंसी दो है, तीनों की एफिशिएंसी छह है, छह। तो मेरे दोस्तों सी की एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी? वन। सी की एफिशिएंसी वन आ जाएगी, वन। बात समझ में आई? यानी कि मेरे प्यारे दोस्त आपसे पूछा है अमर का हिस्सा क्या होगा। अमर की एफिशिएंसी वन है, वन आउट ऑफ टोटल, तीनों की एफिशिएंसी कितनी है मेरे प्यारे भाई? तीनों की एफिशिएंसी ए बी सी की मिलाकर छह है, छह। यानी कि अमर की जो एफिशिएंसी है तीनों का एक बटे छह है, तो अमर को पैसा भी टोटल का ठेका कितने में उठा है? पैंतालीस सौ में, पैंतालीस सौ का एक बटे छह अमर को मिलना चाहिए। पैंतालीस सौ का एक बटे छह होता है बेटा साढ़े सात सौ रुपए, ये अमर का शेयर आएगा, सेकंड ऑप्शन। बोले बात समझ में आ गई? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आ गई। यहां से सीधा आपको अमर की एफिशिएंसी, सी की एफिशिएंसी निकालनी थी। आगे यहां हम डायरेक्ट इसलिए कर पाए क्योंकि सब लोगों ने शुरू से आखिर तक एक साथ काम किया है, लेकिन अगर सवाल इस तरीके से आ जाए तो कैसे करेंगे, ये सोचो। सवाल पढ़िए, ए किसी काम को अट्ठारह दिन में कर सकता है, बी उस काम को बत्तीस दिन में कर सकता है। वे एक साथ काम कर शुरू करते हैं, दोनों लोग ए और बी एक साथ काम शुरू करते हैं, लेकिन बी केवल आठ दिन के लिए काम करता है, बी केवल आठ दिन के लिए काम करता है। उसके बाद बचा काम ए द्वारा किया जाता है, बचा काम ए द्वारा किया जाता है। पूरे काम के अगर अट्ठासी सौ रुपए मिलते एट्टी हंड्रेड, एट्टी एट हंड्रेड, तो ए का शेयर क्या है, ए का हिस्सा क्या है मेरे भाई, सवाल ये है। तो आप दोस्त क्या कर नहीं सकते, सोचो जरा। ए किसी काम को अट्ठारह दिन में कर सकता है, बी बत्तीस दिन में कर सकता है। इसमें शुरू से आखिर तक काम नहीं है बेटा, दोनों ने एक साथ काम शुरू किया ए और बी ने, लेकिन बी ने केवल आठ दिन तक काम किया और फिर छोड़ दिया। बी ने केवल आठ दिन काम किया और फिर छोड़ दिया, उसके बाद बचा काम ए ने किया है। बच्चे यहां से एल सी एम वगैरह लेने लगते हैं, जरूरत ही नहीं है। आप मुझे बताओ बी ने कितना काम किया होगा?
बी पूरा काम बत्तीस दिन में करता है, बी पूरा काम बत्तीस दिन में करता है, तो बी एक दिन में कितना काम करता है? एक बटे बत्तीस। तो बी ने आठ दिन में कितना काम किया होगा? आठ से गुणा कर दो बेटा, एक बटे चार, यानी कि बी ने एक बटे चार काम किया है, वन फोर्थ काम। अगर बी पूरा काम बत्तीस दिन में कर सकता है तो बी ने आठ दिन में कितना काम किया होगा? एक बटे चार काम, यानी कि फिर बचा काम किसने किया होगा? ए ने। भाई टोटल काम तो वन होता है, वन में से एक बटे चार काम बी ने किया है, तो बचा काम कितना? तीन बटे चार, वो आपका ए ने किया है। तीन बटे चार काम ए ने किया है। अगर ए ने थ्री फोर्थ काम किया है तो ए को पैसा भी टोटल का थ्री फोर्थ मिलना चाहिए। अगर काम पूरा होने पर उन्हें अट्ठासी सौ रुपए दिए जा रहे हैं तो अट्ठासी सौ रुपए का थ्री फोर्थ कितना होता है? छियासठ सौ रुपए। तो ए को सिक्सटी सिक्स हंड्रेड रुपीज मेरे दोस्तों मिलना चाहिए और ये आंसर है बी ऑप्शन। आगे आइए, एक और सवाल ऐसा ही, सवाल नंबर छब्बीस, बताओ। अनिल साठ दिन में घर को पेंट कर सकता है जबकि बिमल चौरासी दिन में पेंट कर सकता है। अनिल एक घर को साठ दिन में पेंट कर सकता है और बिमल पान मसाला चौरासी दिन में पेंट कर सकता है। अनिल पेंटिंग शुरू की, अनिल ने पेंटिंग करना शुरू किया और दस दिन के बाद बिमल और चारू उसके साथ जुड़ जाते। दस दिन के बाद बिमल भी आ गया और चारू भी आ गया। दस दिन के बाद बिमल और चारू उनके साथ जुड़ गए। तीनों मिलकर पेंटिंग को चौदह और दिन में पूरा करते हैं, यानी कि तीनों ने मिलकर पेंटिंग को पूरा करने में चौदह और दिन लिए, यानी कि दस दिन के बाद की कहानी है। अनिल मेरे दोस्तों, अनिल साठ दिन में घर पेंट कर सकता है, बिमल चौरासी दिन में। अनिल ने पेंट शुरू किया, दस दिन तक अकेले पेंट किया अनिल ने। दस दिन बाद बिमल और चारू आगे पेंट करने ला, भाई हम भी करवाएंगे तेरे साथ पेंट। अब तीनों ने मिलकर पेंट पेंटिंग को चौदह और दिन में पूरा किया। चौदह और दिन लगे तीनों को मिलकर पेंट करने में। अगर पूरे काम का इक्कीस हजार रुपए दिया जाता है तो चारू का हिस्सा क्या होगा? चारू का हिस्सा क्या होगा भाई? चारू का शेयर क्या होगा? तो आप एक बात सोचो, सब लोग बीच बीच में से छोड़ छोड़ के भाग रहे हैं, तो केवल इस बात का पता लगाओ कि चारू ने काम कितना किया है, चारू ने काम कितना किया है मेरे प्यारे भाई। ये देखिए, अनिल ने दस दिन तक काम किया अकेले, फिर दस दिन के बाद बिमल और चारू भी आ गए और चौदह दिन और लगे, यानी कि अनिल ने दस दिन और चौदह दिन, अनिल ने चौबीस दिन काम किया है बेटा, चौबीस दिन अनिल ने चौबीस दिन काम किया, दस दिन तो अकेले, फिर चौदह दिन तक बिमल चारू के साथ चौबीस दिन काम किया अनिल ने। अनिल पूरा काम साठ दिन में करता है, पूरा काम साठ दिन में, तो अनिल ने चौबीस दिन में कितना काम किया होगा? अगर कोई आदमी साठ दिन में पूरा काम करता है तो चौबीस दिन में कितना किया होगा? चौबीस बटे साठ, बारह दूनी चौबीस, बारह पंजे साठ। अनिल ने दो बटे पांच काम किया है, दो बटे पांच काम।
बात करते हैं मेरे दोस्तों यहां से बिमल की। बिमल पूरा काम चौरासी दिन में कर सकता है। काम अकेले अनिल ने शुरू किया, दस दिन तक अकेले अनिल ने किया, उसके बाद बिमल और चारू जुड़े और काम पूरा करने में चौदह दिन और लगे, यानी कि बिमल ने केवल चौदह दिन ही काम किया है। बिमल ने केवल चौदह दिन ही काम किया है, शुरू के दस दिन तो बिमल था ही नहीं। बिमल पूरा काम चौरासी दिन में करता है, तो मेरे दोस्तों चौदह दिन में बिमल ने कितना काम किया होगा? चौदह बटे चौरासी, एक बटा छह, चौदह चिंग चौरासी, एक बटा छह काम बिमल ने किया होगा। यानी कि अनिल ने और बिमल ने मिलकर ये काम किया मेरे दोस्तों, इतना काम किया अनिल और बिमल ने मिलकर। कितना काम होता है बेटा ये ये आ जाएगा आपका छह पंजे तीस एल सी एम, बारह पांच सत्रह बटे तीस, सत्रह बटे तीस काम अनिल और बिमल ने मिलकर किया, सत्रह बटे तीस टोटल का। तो बचा काम तो चारू ने किया है ना, टोटल काम वन होता है, वन में से सत्रह बटे तीस इन दोनों ने मिलकर किया है, तो बचा काम है तेरह बटा तीस जो कि चारू ने किया है। चारू ने तेरह बटे तीस काम किया है, तो चारू को पैसा भी इक्कीस हजार का तेरह बटे तीस मिलना चाहिए। इक्कीस हजार रुपए का तेरह बटे तीस कितना होता है बेटा? ये आएगा सात सौ और गुणा तेरह इक्यानवे सौ रुपए, नाइनटी वन हंड्रेड रुपीज चारू को चुपचाप दे दो, वरना रो पड़ेगी चारू। बी ऑप्शन आंसर है। आगे आइए, सीजीएल दो हज़ार तेईस प्री का एक और सवाल इसी से मेरे दोस्तों करके दिखाएं जल्दी से। ये वर्क एंड वेजेस का आखिरी क्वेश्चन है, सत्ताईसवां। चार महिलाएं सात पुरुष सात दिन में कुल ग्यारह हजार चार सौ अस्सी कमाते हैं। दस महिलाएं सत्रह पुरुष नौ दिन में कुल छत्तीस हजार तीन सौ साठ कमाते हैं। ग्यारह महिला नौ पुरुष तेरह दिन में कितना कमाएंगे? ग्यारह महिला नौ पुरुष तेरह दिन में कितना कमाएंगे? तेरह दिन में, तेरह दिन में पूछा है तो आंसर जो भी आएगा तेरह का मल्टीपल आएगा। एक तरीका तो ये हो गया करने का, तेरह का मल्टीपल चेक कर लो ऑप्शन से, जो ऑप्शन कटेगा आंसर है। सॉल्व करना है तो कैसे होगा? माना एक महिला एक दिन में डब्ल्यू रुपए कमाती है, एक आदमी एक दिन में एम रुपए कमाता है, एम रुपए, एम रुपए कमाता है, एम। ये इसकी भी जरूरत नहीं है, ऐसे समझो। यहां मैं लिख रहा हूं मेरे दोस्तों वुमेन, वुमेन, और यहां मैं लिख रहा हूं मेरे दोस्तों मैन। सवाल में बोला गया है चार आदमी, चार महिलाएं और सात पुरुष सात दिन में ग्यारह हजार चार सौ अस्सी कमाते, ग्यारह हजार चार सौ अस्सी कमाते सात दिन में, तो एक दिन में कितना कमाएंगे? सात एकम सात, सात छिंग बयालीस और दो सात चौक अट्ठाईस, सोलह सौ बीस रुपए, सोलह सौ बीस रुपए मेरे दोस्त। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, हाँ जी।
दस महिलाएं, सात एकम सात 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 चिंग बयालीस और सात चौक अट्ठाईस, सात चौक अट्ठाईस जाएगा ना, सोलह सौ चालीस आएगा, ये सोलह सौ चालीस रुपए आएगा मेरे दोस्तों, ठीक है। दस महिलाएं, दस महिलाएं और सत्रह पुरुष नौ दिन में छत्तीस हजार तीन सौ साठ कमाते हैं। अगर नौ दिन में छत्तीस हजार तीन सौ साठ रुपए कमाते तो एक दिन में कितना कमाएंगे? नौ से भाग दीजिए, नौ से भाग करने पर कितना आएगा? नौ चौक छत्तीस, नौ चौक छत्तीस, चार हजार चालीस रुपए, चार हजार चालीस रुपए आएगा मेरे प्यारे भाई। सवाल है ग्यारह महिलाएं नौ पुरुष तेरह दिन में कितना कमाएंगे? तो मुझे ग्यारह महिला नौ पुरुष की कमाई निकालनी है तेरह दिन की। तो बेटा सॉल्व करके बताओ, या तो एक औरत की निकालो या आदमी की निकालो। आदमी का निकालना मुश्किल है, औरत का निकालना आसान है बेटा। यहाँ चार आ रहा है, यहाँ दस आ रहा है, क्या मैं चार और दस को सेम नहीं कर सकता? बीस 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 बनाने के लिए मैं यहाँ पांच से गुणा कर दूं और बीस बनाने के लिए मैं यहाँ दो से गुणा कर दूं, दो से सॉरी बीस बनाने के लिए मैं पांच से गुणा कर दूं और बीस बनाने के लिए मैं दो से गुणा कर दूं, हो गया सेम। मैंने औरतों की संख्या को सेम बना लिया। अब घटा दो मेरे दोस्तों, घटा दो, दोनों का डिफरेंस ले लीजिए, डिफरेंस। औरत तो कटी जाएंगी बेटा बीस बीस, ये देखिए पांच सत्ते पैंतीस, सत्रह दूनी चौंतीस, पैंतीस और चौंतीस का डिफरेंस एक, यानी कि एक आदमी कितना कमाएगा? पांच की गुणा करेंगे बेटा आठ हजार दो सौ, या दो की गुणा करेंगे आठ हजार अस्सी, पांच की सोलह सौ चालीस में गुणा करेंगे आठ हजार दो सौ आएगा, दो की चार हजार चालीस में गुणा करेंगे मेरे भाई तो कितना आएगा आठ हजार अस्सी। तो आठ हजार दो सौ में से आठ हजार अस्सी घटाएंगे एक सौ बीस रुपए। तो ये एक आदमी की कमाई आएगी मैन की, मैन की एक आदमी की एक दिन की कमाई एक सौ बीस रुपए है। एक आदमी की एक दिन की कमाई एक सौ बीस रुपए है। कोई बहुत मुश्किल नहीं है इक्वेशन सॉल्व करना। ये ये वो यूनिक सवाल है जो आपको कोई करवाता नहीं है भाई। एक आदमी एक दिन की कमाई एक सौ बीस रुपए। अब मुझे निकालनी है औरतों की, औरतों की चाहे आप यहां पहली क्वेश्चन से निकालो चाहे दूसरी से। अगर एक आदमी की कमाई एक सौ बीस है तो सात आदमियों की कितनी होगी? आठ सौ चालीस, आठ सौ चालीस टोटल सोलह सौ चालीस होना चाहिए, यानी कि चार औरतों की कितनी बचेगी? सोलह सौ चालीस में से आठ सौ चालीस घटाएंगे आठ सौ रुपए होगी। भाई आठ सौ रुपए में आठ सौ चालीस जोड़ेंगे तभी तो सोलह सौ चालीस आएगा, यानी कि चार औरतें आठ सौ रुपए कमाती हैं। चार औरतें, चार औरतें अगर आठ सौ रुपए कमाती हैं तो एक औरत कितना कमाती है? दो सौ रुपए, टू हंड्रेड रुपीज। एक औरत की कमाई दो सौ रुपए है एक दिन की। तो आपसे पूछा है ग्यारह महिलाओं की, तो ग्यारह महिलाओं की कमाई कितने? एक औरत की दो सौ रुपए, तो ग्यारह महिलाओं की आ जाएगी बाईस सौ रुपए। एक आदमी की कमाई एक सौ बीस है तो नौ आदमियों की कमाई कितनी होगी? एक आदमी की एक सौ बीस है तो नौ पुरुषों की कितनी होगी? बारह निम्मा एक सौ आठ, एक हजार अस्सी। तो ये मेरे दोस्तों आ गया दो और एक तीन, बत्तीस सौ अस्सी रुपए। तो बत्तीस सौ अस्सी रुपए ग्यारह महिलाओं और नौ पुरुषों की एक दिन की कमाई आ गई, एक दिन की। आपसे पूछा तेरह दिन में कितना कमाते हैं, तेरह दिन में कितना कमाते हैं, तो मल्टीप्लाई बाई तेरह, ये आपका आंसर आएगा। एंड में जीरो आएगा, जीरो के बाद तेरह अट्ठे एक सौ चार, चार आएगा, जीरो के बाद आएगा चार। आंसर है four two six four zero. उनतालीस सौ, छब्बीस सौ और एक हजार चालीस। ठीक है मेरे दोस्तों, ये सवाल का आंसर है, गजब का सवाल है, गजब का। ठीक है भाई, इससे जल्दी सवाल को किया भी नहीं जा सकता। आगे चलेंगे, इसी के साथ ये टाइप खत्म होता है। देखो मैंने आपको इस टाइप के चार सवाल करवा दिए। आगे चलेंगे स्टूडेंट, अब यहां से नेक्स्ट वैरायटी आएगी अल्टरनेट डेज वाली। यहां से अगला टाइप आएगा मेरे दोस्तों अल्टरनेट डेज वाला। बताओ, अलग अलग काम करते हुए ए और बी एक काम को पंद्रह अट्ठारह दिन में करते हैं। ए किसी काम को पंद्रह दिन में कर सकता है, पंद्रह दिन में। बी काम कर सकता है अठारह दिन में। यदि ए काम शुरू करता है और वो अल्टरनेट डेज पर काम करते हैं प्रत्येक दिन एक, तो काम कितने दिन में पूरा होगा? पंद्रह और अठारह का एल सी एम क्या होता है? नब्बे। नब्बे मेरे दोस्तों आपका टोटल work आ गया। तो ए की एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी? छह, और बी की एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी? पांच। बात सही है। ए और बी अल्टरनेट डेज पर काम करते, इसका मतलब, और ए शुरू करता है यानी कि ए पहले दिन काम करेगा, अगले दिन बी काम करेगा, फिर ए काम करेगा, फिर अगले दिन बी काम करेगा, फिर ए काम करेगा, फिर बी काम करेगा, ऐसे ही चलता रहेगा मेरे दोस्तों। A B A B A B A B काम कितने दिन में होगा? तो जब भी ऐसा कुछ क्वेश्चन आए आप ये देखो कितने दिनों के बाद सेम पैटर्न चल रहा है। हर दो दिन में सेम पैटर्न रिपीट होता है, हर दो दिन में सेम पैटर्न रिपीट होता है, हर दो दिन में। तो मैं पूरा डिटेल में करने की जरूरत नहीं है, दो दिन पे फोकस करिए। पहले दिन ए कितनी कुर्सी बनाएगा? छह। अगले दिन बी कितनी कुर्सी बनाएगा? पांच। फिर ए छह कुर्सी बनाएगा, फिर बी पांच कुर्सी बनाएगा। हर दो दिन के बाद सेम साइकिल रिपीट होती है, हर दो दिन के बाद, हर दो दिन के बाद सेम साइकिल रिपीट होती है। जब भी कोई काम खत्म होगा, जब भी दो दिन का साइकिल एंड होगा, तो शुरू कौन करेगा? ए। भाई इस हिसाब से हर दो दिन में कितना काम हो रहा है? इस हिसाब से हर दो दिन में छह और पांच ग्यारह यूनिट काम हो रहा है। हर दो दिन में ग्यारह कुर्सी बन रही है, ग्यारह। लेकिन हमें तो नब्बे कुर्सी बनानी है। अगर हर दो दिन में ग्यारह काम हो रहा है तो नब्बे कुर्सी बनाने में कितना समय लगेगा? तो ग्यारह का मल्टीपल कौन सा है नब्बे के नजदीक? सोचो।
नब्बे के नजदीक ग्यारह का मल्टीपल कौन सा? अट्ठासी, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, आठ से गुणा कर दो दोनों तरफ, दोनों तरफ आठ से गुणा कर दो, यानी कि आठ दूनी सोलह दिन में, आठ दूनी सोलह दिन में अट्ठासी यूनिट काम होगा, सोलह दिन में अट्ठासी यूनिट काम होगा सोलह दिन में। क्लियर है? सोलह दिन में अट्ठासी कुर्सी बन जाएंगी सोलह दिन में, लेकिन अभी भी दो कुर्सी बनना और बाकी है, दो कुर्सी बनना और बाकी है, तभी तो नब्बे होगा। तो भाई अगला जब दिन शुरू होगा तो उसमें कौन काम करेगा? ए। जब भी नई साइकिल शुरू होती है तो हमेशा वो हथियार उठाता है जिसने पहले दिन काम किया था। A B A B A B A B ऐसे करके सोलह दिन पूरे हो गए, तो अगले दिन कौन काम करेगा? ए। ए एक दिन में छह कुर्सी बनाता है एक दिन में, तो हमें कुर्सी दो बनानी है, तो दो कुर्सी बनाने में कितना समय लगेगा? दो कुर्सी बनाने में अगर एक दिन में छह कुर्सी बनाता है, दो कुर्सी बनाने में लगेगा दो बटे छह दिन, दो बटे छह मतलब वन थर्ड, तो सोलह सही एक बटा तीन दिन में पूरा काम होगा और ये आंसर है डी ऑप्शन। अच्छा सवाल है, आगे आइए। सवाल नंबर उनतीस ऐसा ही है, इसको खुद से ट्राई करना बेटा। उनतीस नंबर सवाल को ये बनाएं जल्दी से, उनतीस थर्टी। सवाल नंबर तीस, ए बी सी एक काम को तीस, चालीस और पचास दिन में कर सकते हैं। ए किसी काम को तीस दिन में कर सकता है, बी चालीस दिन में कर सकता है और सी जो है उस काम को पचास दिन में कर सकता है। यदि काम की शुरुआत ए से होती है, ए काम शुरू करता है, वो बारी बारी से एक एक दिन काम करते हैं, तो काम कितने दिन में होगा? तीस, चालीस, पचास, तीनों से कटने वाला नंबर कौन सा होता है भाई? छह सौ, सिक्स हंड्रेड होता है कि नहीं? छह सौ। बोलिए भाई, ए की एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी यहां से? ए की एफिशिएंसी आ जाएगी बीस, बी की कितनी आ जाएगी? बी की एफिशिएंसी आ जाएगी पंद्रह, सी की कितनी आ जाएगी बारह। ये तीनों की एफिशिएंसी आ गई, तीनों लोगों की एफिशिएंसी आ गई। बोला है यदि काम की शुरुआत ए से होते, ए पहले दिन काम करता है, बारी बारी से काम करते, फिर अगले दिन बी काम करता है, फिर सी काम करता है, फिर ए काम करता है, फिर बी करता है, फिर सी करता है, यही पैटर्न चलना शुरू हो जाता है। यानी कि पहले ए बी सी, फिर ए बी सी, फिर ए बी सी, हर तीन दिन में यही चीज रिपीट होती है, हर तीन दिन में। तो काम कितने दिन में होगा? तो पहले दिन ए कितनी कुर्सी बनाएगा? बीस। पहले दिन ए बीस कुर्सी बनाएगा। अगले दिन बी कितनी कुर्सी बनाएगा? पंद्रह। फिर सी कितनी कुर्सी बनाएगा तीसरे दिन? बारह। तो इस हिसाब से तीन दिन में कितना काम होगा, हर तीन दिन में कितना काम होगा? तो हर तीन दिन में बीस और पंद्रह पैंतीस और बारह सैंतालीस, हर तीन दिन में सैंतालीस यूनिट काम होगा, सैंतालीस, फोर्टी सेवन। लेकिन भाई हमें काम करना कितना है? छह सौ, हमें छह सौ यूनिट काम करना है।
तो आप मुझे बताओ सैंतालीस का कौन सा मल्टीपल है जो छह सौ के नजदीक है? सैंतालीस का कौन सा ऐसा मल्टीपल है जो छह सौ के नजदीक है? तो मेरे दोस्त सैंतालीस का दस में गुणा करेंगे तो चार सौ सत्तर आता है। सैंतालीस के अगर मैं तेरह में गुणा करता हूं, तेरह चौका बावन, पांच सौ बीस, तेरह सत्ते इक्यानवे, तो छह सौ से ज्यादा चला जाएगा। तो मुझे गुणा करनी पड़ेगी बारह से। अगर मैं दोनों तरफ बारह से गुणा करूं, बारह से बारह से गुणा करूं तो बारह तिया छत्तीस दिन में कितना काम होगा? बारह से गुणा करूंगा तो हो जाएगा बारह चौक अड़तालीस, चार सौ अस्सी और बारह सत्ते चौरासी। ठीक है भाई, छत्तीस दिन में कितना काम होगा मेरे दोस्तों? बारह बारह चौक और चार सौ अस्सी, चार सौ अस्सी में आप चौरासी ऐड कर दीजिए तो अड़तालीस और आठ हो जाएगा मेरे दोस्तों, यानी कि छप्पन, छप्पन यानी कि five six four, five six four. Clear है? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं है, फाइव सिक्स फोर। लेकिन काम तो छह सौ करना है। अभी भी मेरे दोस्तों काम बाकी है, अभी भी जो है काम आपका बाकी है। छत्तीस दिन में पांच सौ चौसठ यूनिट ही काम हुआ, छत्तीस यूनिट काम करना और बाकी है, छत्तीस यूनिट काम करना और बाकी है मेरे दोस्तों। तो एक काम करिए, अगला जो दिन आएगा, अगले दिन कौन काम करेगा? अब ए। अगले दिन कौन काम करेगा? ए। तो ए कितनी कुर्सी बनाएगा मेरे दोस्तों? बीस कुर्सी बनाएगा, बीस। पांच सौ चौसठ में बीस जोड़ेंगे पांच सौ चौरासी। अभी भी काम पूरा नहीं हुआ, छह सौ काम करना है। फिर अगले दिन कौन काम करेगा? बी। अगले दिन कौन काम करेगा? बी। बी कितनी कुर्सी बनाएगा? पंद्रह कुर्सी बनाएगा। बीस और पंद्रह पैंतीस, तो पांच सौ चौसठ और पैंतीस, पांच सौ निन्यानवे कुर्सी बन गई, पांच सौ निन्यानवे। अभी एक कुर्सी बनाना और बाकी है, एक कुर्सी बनाना और बाकी है, तो इसमें एक और जोड़ देंगे। ये एक कुर्सी कौन बनाएगा भाई? सी बनाएगा। सी एक दिन में बारह कुर्सी बनाता है, तो एक कुर्सी बनाने में कितना समय लगेगा? एक बटे बारह दिन और लगेगा। तो पूरा काम छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, अड़तीस सही एक बटे बारह दिन में पूरा काम होगा, ए ऑप्शन। ये सवाल को करने का एक तरीका है, लेकिन ये लेंदी प्रोसीजर है, लेंदी, ठीक है ना, लंबा हो गया। मैं आपको इसका शॉर्ट भी बताऊंगा, ध्यान सुनेगा। ज्यादातर किताबों में ऐसे ही सॉल्यूशन मिलेगा और ज्यादातर बच्चे करते भी ऐसे हैं। हमको पता है पहले ए काम करता है, फिर बी, फिर सी, फिर ए, फिर बी, फिर सी। हर तीन दिन में कितना काम होगा? बीस, पंद्रह, पैंतीस, बारह, सैंतालीस। काम करना है छह सौ, तो सैंतालीस का ऐसा मल्टीपल ढूंढो जो छह सौ के नजदीक हो।
सैंतालीस दुसाम चार सौ सत्तर होता है। अगर मैं सैंतालीस की तेरह में गुणा करूं तो कितना आएगा? तो आप कहोगे सर तेरह चौका बावन पांच सौ बीस, पांच सौ बीस में आप इक्यानवे जोड़ लेंगे, पांच सौ बीस में जब आप इक्यानवे जोड़ेंगे तो छह सौ ग्यारह आएगा सर, छह सौ ग्यारह। तो ये छह सौ ग्यारह ज्यादा नजदीक है छह सौ के। तो अगर मैं दोनों तरफ तेरह से गुणा कर दूं, दोनों तरफ तेरह से गुणा कर दूं, डायरेक्ट तेरह से, तेरह से, तो मैं ये कह सकता हूं कि तेरह तिया उनतालीस दिन में कितना काम होगा? उनतालीस दिन में काम होगा जी सैंतालीस गुणा तेरह छह सौ ग्यारह यूनिट। उनतालीस दिन में छह सौ ग्यारह कुर्सी बन जाएंगी। लेकिन हमें कुर्सियां बनानी कितनी है? छह सौ। हमें ग्यारह कुर्सी कम बनानी है, हमें ग्यारह कुर्सी मेरे दोस्तों कम बनानी है, ग्यारह कुर्सी। तो भैया ग्यारह कुर्सी किससे कम बनवाएंगे? जिसने सबसे आखिर में काम किया होगा। सबसे आखिर में, पहले ए फिर बी फिर सी, फिर ए फिर बी फिर सी, सबसे आखिर में सी ने काम किया होगा, सी ने। तो सी से ग्यारह कुर्सी कम बनवाइए। सी एक दिन में बारह कुर्सी बनाता है एक दिन में, तो सी को ग्यारह कुर्सी बनाने में कितना समय लगेगा? ग्यारह बटे बारह दिन का समय लगेगा सी को। तो उनतालीस में से ग्यारह बटे बारह घटाओ तो अड़तीस निकाल लीजिए, एक में से ग्यारह बटे बारह घटाइए तो अड़तीस सही एक बटे बारह दिन में आपका पूरा छह सौ यूनिट काम हुआ। और ये सवाल का आंसर है ए ऑप्शन। ठीक है भाई, हम्म ठीक है भाई। और ये प्री का one of the most famous question है, अल्टरनेट डेज का सवाल आता है। ठीक है, दो ही टाइप के क्वेश्चन प्री के पेपर में ज्यादा बनते हैं, ए बी ए बी वाला और ये ए बी सी वाला मेरे दोस्तों, ए बी सी वाला, और मैंने आपको दोनों ही करवा दिए। और इसी के साथ आपका Time and work का ये चैप्टर खत्म होता है। मैंने मैक्सिमम हर एक टाइप को कवर करने की कोशिश की है, चाहे वो एफिशिएंसी बेस्ड सवाल हो, चाहे रूट ए बी वाला कॉन्सेप्ट हो, चाहे वो अल्टरनेट डेज वाला हो, चाहे वर्क एंड वेजेस वाला हो, चाहे सिंपल काम छोड़ने वाले, काम भागने वाले टाइप हो, हर एक को मैंने कवर किया है मैक्सिमम। इस वीडियो से मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको एक सवाल पेपर में देखने को मिलेगा दोस्त। ठीक है, अब इसके बाद हम अगला चैप्टर करेंगे pipe and cistern. Pipe and cistern इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, नेक्स्ट उसकी एक घंटे की क्लास होगी जो कल अपलोड होगी। बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए। अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें मेरे दोस्तों। बाय।